Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 11th biology का chapter number 20 locomotion and movement का क्विक रिवीजन वन शॉट के अंदर। इस चैप्टर को हम इस सिंगल वीडियो के अंदर कंप्लीट करेंगे और हमारा प्योर ncert बेस से इस चैप्टर को हम कंप्लीट करेंगे। अगर मैं neet के वेटेज की बात करूं तो यहाँ पे इस चैप्टर का वेटेज 2 टू 3 क्वेश्चन है या जनरली 2 क्वेश्चन इस चैप्टर से neet के अंदर आते हैं। इस चैप्टर में मैं ncert में साथ के साथ आपको ये भी बताता रहूंगा कि कौन सी लाइन से किस ईयर में neet में क्वेश्चन आ चुका है, ताकि आपको ये पता चलता रहे कि कौन सा टॉपिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कहाँ से ज़्यादा बार neet में क्वेश्चन आ चुका है। साथ में आपको बता दूं कि इससे सब पहले वाले सभी चैप्टर हम कंप्लीट करवा चुके हैं, तो चैनल पर आप वीडियो सेक्शन चेक कर सकते हो। इस चैप्टर के बाद इस चैप्टर की बात करें तो इस चैप्टर के अंदर अगर हम सबसे पहले इंट्रो की बात करें तो हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ मूवमेंट कैसी होती है, फिर मसल्स की, फिर स्केलेटल सिस्टम, फिर joints and disorder of muscular and skeletal system. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट neet के अंदर ये वाले दो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाले हैं, लगभग हर साल neet में क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है। ओके, सबसे पहले हम इंट्रो की बात कर ले तो यहाँ पर नाम ही चैप्टर का है Locomotion and movement. तो सबसे पहले बात करते हैं मूवमेंट की, देन लोकोमोशन। अब जो मूवमेंट होता है ना वो एक सिग्निफिकेंट फीचर है सभी लिविंग बींग्स का, चाहे वो एनिमल्स हो और चाहे वो प्लांट्स हो। अब आप ये कहोगे प्लांट्स भी क्या मूवमेंट करते हैं, तो मूवमेंट का मतलब क्या होता है? मूवमेंट हो सकता है जैसे स्ट्रीमिंग ऑफ प्रोटोप्लाज्मा एक जगह से दूसरी जगह, जैसे साइटोप्लाज्म होते हैं वो भी कंटिन्यूसली मूवमेंट करता रहता है। इसके अलावा अगर आप प्लांट्स की बात करोगे तो वहाँ पे हार्मोन की मूवमेंट चलती है एक जगह से दूसरी जगह, बहुत सारे मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स, उन सब की क्या चलती रहती है, मूवमेंट चलती रहती है। क्लियर है? तो ये जो प्लांट्स होता है और एनिमल्स होते हैं वो सभी क्या करते हैं, मूवमेंट को शो करते हैं, इसीलिए सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म की एक सिग्निफिकेंट फीचर कहलाता है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया, जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं जैसे अमीबा वगैरह, वहां पर अगर हम सिंपल मूवमेंट की बात करें तो वहां पर केवल साइटोप्लाज्म की मूवमेंट ही होती रहती है, प्रोटोप्लाज्म की मूवमेंट ही होती रहेगी, क्योंकि वहां पे कोई और सेल ही नहीं है, केवल सिंगल सेल है। इसके अलावा आप movement of cilia, flagella, tentacles वगैरह भी वहां पर मेनी ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं। अगर हम ह्यूमन की बात करें तो यहाँ पर भी आप देखोगे जैसे लिम्ब की मूवमेंट होगी, जोस की, आईलिड्स की, टंग की, ये सब भी किसके अंदर कहलाते हैं, मूवमेंट के अंदर कहलाते हैं। तो फिर लोकोमोशन क्या होता है? लोकोमोशन होता है कोई भी ऐसी मूवमेंट जिसकी वजह से चेंज ऑफ प्लेस या लोकेशन चेंज हो जाए, तो उस वॉलेंट्री मूवमेंट को क्या कहलाता है, लोकोमोशन कहलाता है। फॉर एग्जांपल वॉकिंग करें तो एक जगह से दूसरी जगह, रनिंग, क्लाइंबिंग, फ्लाइंग, स्विमिंग वगैरह, ये क्या है, ये लोकोमोटरी मूवमेंट होती है। क्लियर हो गया? मतलब यहाँ पे लोकेशन चेंज हो रही होती है। क्लियर है? अब यहाँ पर एक चीज इंपॉर्टेंट देखिए, locomotory structure need not to be different from those affecting other type of movement. जो लोकोमोटरी स्ट्रक्चर होंगे वो जरूरी नहीं है कि वो अदर मूवमेंट को अफेक्ट करे। फॉर एग्जाम्पल पैरामीशियम, पैरामीशियम के अंदर जो सीलिया होता है वो मूवमेंट के अंदर हेल्प करता है फूड को, यानी जो फूड है उसको कहां पर लेके आता है, साइटोफेरिंग्स के अंदर लेके आता है। इसके अलावा वो मदद करता है लोकोमोशन में। तो अगर वो लोकोमोशन में मदद कर रहा है तो इसका मतलब ये जरूरी नहीं है कि सीलिया और कोई फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकता है, वो मूवमेंट ऑफ फूड भी करता है, तो दोनों काम कर सकता है इस तरह से। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रा, हाइड्रा जो होते हैं उसमें वो हाइड्रा टेंटेकल्स को यूज करता है अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए, और सेम ये लोकोमोशन के लिए भी यही चीज यूज करता है।
क्लियर है? तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है। अगर ह्यूमंस की बात करें, आप यहाँ पे बॉडी पोस्चर को चेंज करने के लिए किसका यूज किया जाता है? लिम्स का यूज किया जाता है, जिसमें हमारे हैंड एंड लेग्स आते हैं। क्लियर है? ओके, अब वो एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई इस पैराग्राफ में कि यहाँ पर ये लिखा है कि all locomotion are movement but all movement are not locomotion, यानी जितनी भी लोकोमोशन होती है वो तो मूवमेंट होगी, बट जितनी भी मूवमेंट होती है वो लोकोमोशन नहीं होती है। For example plants movement show करते हैं, लोकोमोशन शो नहीं करते हैं। इसीलिए यहाँ पर ये बोला गया कि जो लोकोमोशन होगी उसके अंदर तो मूवमेंट होगी होगी, बट जितनी भी मूवमेंट होती है उसके अंदर कोई भी लोकोमोशन नहीं होता। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब कोई भी एक ऑर्गेनिज्म लोकोमोशन करता क्यों है? क्योंकि उसकी बहुत सारी डिमांड होती है। फॉर एग्जांपल उसको लोकोमोशन किस लिए करना सकता है? फूड के, शेल्टर के, मेट के, सुटेबल ब्रीडिंग वगैरह के लिए, या फिर फेवरेबल कंडीशन पे उसको अगर स्केप करना है एनिमीज या प्रीडेटर को, तो इसलिए लोकोमोशन परफॉर्म की जाती है। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ मूवमेंट की। तो यहाँ पे mainly three types of movement जो है वो दी हुई है ncert में, एमोइबॉइड, सीलियरी और मस्कुलर। एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एमोइबॉइड मूवमेंट के बारे में। एक एक पैराग्राफ, एक एक मूवमेंट को यहाँ पे ncert में लिख रखा है। सबसे पहले हम बात करते हैं किसके बारे में, एमोइबॉइड मूवमेंट की। तो कुछ एक स्पेशलाइज सेल होते हैं हमारी बॉडी में, फॉर एग्जांपल मैक्रोफेज हो गया, ल्यूकोसाइट हो गया। ये जो ब्लड के अंदर ये जो सेल्स रहते हैं ये क्या मूवमेंट शो करते हैं? एमोइबॉइड मूवमेंट शो करते हैं, ये आपको याद रखना है। क्लियर है? और ये जो मूवमेंट होती है किसके द्वारा अफेक्ट हो सकती है? सूडोपोडिया के द्वारा। जैसे अमीबा के अंदर सूडोपोडिया बनता है, वैसे यहाँ पे जो स्ट्रीमिंग ऑफ प्रोटोप्लाज्म है वहां पर भी सूडोपोडिया बन सकती है, उसकी वजह से इनकी मूवमेंट अफेक्ट हो सकती है। क्लियर है? तो हमारे दो एग्जांपल तो आ चुके हैं, एक मैक्रोफेज, एक ल्यूकोसाइट, जो कि इस टाइप की मूवमेंट को शो करता है। इसी तरह साइटोस्केलेटन जो एलिमेंट होते हैं माइक्रोफिलामेंट, वो भी आपके एमोइबॉइड मूवमेंट शो करते हैं। अब आपको बता दूं कि ये जो सब कुछ हम पढ़ रहे हैं इस चैप्टर का इंट्रो जो पार्ट पढ़ रहे हैं वो हमारा एनिमल किंगडम, किससे? एनिमल किंगडम और चैप्टर नंबर सेवन जो है वहां से लिंक करेगा। कहां से? चैप्टर नंबर सेवन से एनिमल किंगडम से लिंक करेगा। अलग अलग चैप्टर से ये थोड़ा सा लिंक करेगा। ओके, सेकंड हम बात करते हैं सीलियरी मूवमेंट के बारे में। सीलियरी मूवमेंट जो होती है वो कहाँ पे होती है? इंटरनल ट्यूबुलर ऑर्गन के अंदर होती है सीलियरी मूवमेंट। क्यों? क्योंकि सीलियरी मूवमेंट का मतलब है यहाँ पर जो सीलिएटेड एपिथेलियम होते हैं, जिनके अंदर सीलिएटेड होता है, उसी में जो मूवमेंट करते हैं वो क्या होते हैं? सीलियरी मूवमेंट कहलाते हैं। अब यहाँ पर एक कोऑर्डिनेशन मूवमेंट चलती है सीलिया की ट्रेकिया के अंदर, जो रिमूव करता है डस्ट पार्टिकल को। क्लियर है? इसके अलावा यहाँ पर जो भी इनहेल हो रही है एटमॉस्फेरिक एयर से, उसमें जो भी डस्ट पार्टिकल आता है उसमें ट्रेकिया से जो बाहर उनकी मूवमेंट करवाता है वो कौन करवाता है? सीलिया करवाता है। इसी तरह जो ओवा होता है, ओवम जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर, उसकी मूवमेंट भी कौन करवाता है? सीलियरी मूवमेंट होती है, वहां पर भी सीलिया होते हैं। और आपको पता है चैप्टर नंबर सेवन्थ में हमने यहाँ पे पढ़ा था सीलियरी मूवमेंट के बारे में, और वहां से क्वेश्चन भी आ चुका था neet के अंदर, तो ये भी आपको लिंक करके याद रखना है। नेक्स्ट अब बात करते हैं मस्कुलर मूवमेंट का। तो जो हमारी लिम्स होती है, जॉज होती है, टंग होती है, यहाँ पर जो है वो मस्कुलर मूवमेंट होती है। अब मस्कुलर जो भी मसल्स होती है उनके पास एक प्रॉपर्टी होती है कॉन्ट्रैक्टाइल प्रॉपर्टी, मतलब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है देन रिलैक्स करती है। तो उस वजह से क्या होता है वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिवली यूज होती है लोकोमोशन के अंदर। इसके अलावा अदर मूवमेंट जो भी ह्यूमन बींग्स के अंदर होती है वहाँ पे मेजरली जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं वहाँ पर जो मूवमेंट होती है वो मसल्स के द्वारा होती है।
अब जो ये लोकोमोशन होता है ना, वहां पर एक परफेक्ट कोऑर्डिनेशन की रिक्वायरमेंट होती है मसल्स के अंदर, न्यूरल के अंदर और स्केलेटल सिस्टम के अंदर। यानी जो हमारी मसल्स है, हमारा स्केलेटल सिस्टम है और जो हमारा नर्वस सिस्टम है, इन तीनों में एक कोऑर्डिनेटेड वे के अंदर जो है वो एक्टिविटीज होनी चाहिए, तभी जो वो लोकोमोशन परफॉर्म हो पाएगी। क्लियर है? अब हम इस चैप्टर के अंदर केवल हम बात करेंगे मसल्स के बारे में और स्केलेटल सिस्टम के बारे में। जो नेक्स्ट चैप्टर है उसके अंदर बात करेंगे न्यूरल सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मसल्स के बारे में। क्लियर है? बट इससे पहले यहाँ पर एक फ्लैजिलर मूवमेंट के बारे में भी और बताया है जो न्यू ncert आती है। तो चैप्टर एट जो cell the unit of life है, वहाँ पे हम दो चीज़ें पढ़ते हैं, सीलिया और फ्लैजिला। तो सीलिया तो हो गया सीलियरी मूवमेंट, बट जो फ्लैजिला है वो रह गया फ्लैजिलर मूवमेंट के लिए, वो भी यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस किया गया है। अब ये जो फ्लैजिला मूवमेंट होता है ना, वो मदद करता है स्विमिंग ऑफ स्पर्मेटोजुआ को। इसके अलावा जो वाटर करंट्स होता है, कैनाल सिस्टम होता है, स्पंजीज के अंदर जो पोरीफेरा किंगडम होता है उसके अंदर जो वाटर करंट मैकेनिज्म होता है वहां पर फ्लैजिला मूवमेंट काफी हेल्प करती है। इसके अलावा जो प्रोटोजोआ होता है वहां पे लोकोमोशन के अंदर जो आपका मदद करता है वो फ्लैजिला होता है। एग्जाम्पल यूग्लिना दिया हुआ है। क्लियर है? ये बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और एनिमल किंगडम दोनों जगह से लिंक हो सकता है आपका। अब बात करते हैं मसल्स की। अब बात किसकी करेंगे? मसल्स की। अब ये जो मसल्स है ना, वो एक स्पेशलाइज्ड टिश्यू होता है और इसकी ओरिजिन जो होती है वो मीजोडर्म होती है। कैसी ओरिजिन होती है? मीजोडर्म होती है। अब जो आपका टोटल वेट है ना बॉडी का, मान लीजिए आपका हंड्रेड किलोग्राम वेट है, तो उसमें से आपका forty to fifty kilogram weight जो होगा वो केवल और केवल मसल्स का होता है। तो forty to fifty percent of जो बॉडी वेट होता है ना एडल्ट के अंदर, वो केवल और केवल मसल्स का होता है। अब मसल्स के पास काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज होती है। कौन कौन सी स्पेशल प्रॉपर्टीज होती है? एक होता है excitability, contractibility, extensibility and elasticity. यानी जो मसल्स होती हैं वो एक्साइट हो सकती हैं। आपको पता है जो नर्वस सिस्टम की वजह से मसल्स एक्साइट हो सकती है, कॉन्ट्रैक्ट हो सकती है, एक्सटेंड हो सकती है, एक्सटेंसिबिलिटी होती है और इलास्टिक भी होती है नेचर के अंदर। क्लियर है? ये प्रॉपर्टी होती है किसकी? मसल्स की। अब मसल्स को हम अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं बेस्ड ऑन द क्राइटेरिया कि उनकी लोकेशन कहाँ पे है, उनका अपीयरेंस कैसा है और नेचर ऑफ रेगुलेशन कैसा है उनकी एक्टिविटीज से। बट हमने यहाँ पर मसल्स को केवल तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया और वो बेस्ड है लोकेशन, यानी किस लोकेशन पे कौन सी मसल्स है उसके बेस पे हमने केवल तीन में डिवाइड किया है, स्केलेटल, विसरल और कार्डियक। ये पूरी की पूरी जो अभी हम पढ़ने वाले हैं ये हमारा चैप्टर नंबर सेवन जो है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन एनिमल्स, वहाँ पे मस्कुलर टिश्यू के अंदर इन तीनों को पढ़ते हैं। वहाँ पे डायग्राम भी दिए हुए हैं, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि वो डायग्राम वाले चीज़ें जो है वो इसके साथ में पढ़े तो काफ़ी लिंक होके आपको समझ में आ जाएगी। क्लियर है? ओके, इसके साथ में आप वो ncert निकाल सकते हो जहाँ पे वो मस्कुलर टिश्यू वाला दिया हुआ, वहाँ पे डायग्राम वगैरह दिया वो आप देख सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं स्केलेटल मसल्स की। स्केलेटल मसल्स नाम से ही पता है कि ये स्केलेटल कंपोनेंट के साथ में क्लोजली एसोसिएट होती है। क्लियर है? अब जो इनकी अपीयरेंस होती है वो स्ट्रिप्ड अपीयरेंस होती है, यहाँ पे स्ट्रिप्ड लाइन्स ऐसी कुछ दिखाई देती है जब हम इनको माइक्रोस्कोप में देखते हैं, तो इसलिए इन मसल्स को स्ट्रिएटेड मसल्स भी बोला जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें इनकी एक्टिविटीज होती है वो नर्वस सिस्टम जो वॉलेंट्री नर्वस सिस्टम होता है उसके कंट्रोल में होती है। तो हम अपने वॉलेंट्री यानी हम अपने चाहकर इन इस जो मसल्स होती है उनको कैसे भी मूवमेंट करवा सकते हैं, तो इसीलिए जो मसल्स होती हैं इनको वॉलेंट्री मसल्स भी बोला जाता है। क्लियर है?
और यही वो मसल्स है, यही जो स्केलेटल मसल्स होती है, यही वो मसल्स होती है जो प्राइमरी इन्वॉल्व होती है हमारे लोकोमोटरी एक्शन में, यानी लोकोमोशन और बॉडी पोस्चर को सबसे ज़्यादा जो अफेक्ट करती है वो आपकी स्केलेटल मसल्स होती है। अब आपको स्केलेटल मसल्स में क्या क्या याद रखना पड़ता है, एक तो ये स्केलेटल मसल्स हो गई, स्ट्रिएटेड मसल्स भी इनको बोलते हैं और इनको वॉलेंट्री मसल्स भी बोलते हैं। ये तीनों नाम आपको याद रखने पड़ेंगे और इनकी अपीयरेंस होती है स्ट्रिप्ड अपीयरेंस। नेक्स्ट हम बात करते हैं विसरल मसल्स के बारे में। जो विसरल मसल की जो लोकेशन की बात करें तो ये इनर वाल जो होलो ऑर्गन होते हैं, जो होलो विसरल ऑर्गन होते हैं, वहां पर जनरली हमें विसरल मसल्स मिलती है। फॉर एग्जांपल एलिमेंट्री कैनाल हो गया, रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट हो गया, इन सब जगह हमें कौन सी मसल्स मिलती है, विसरल मसल्स मिलती है। अब आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे कोई भी स्ट्रिएशन नहीं होती है, they do not any exhibit appearance, यानी इनकी जो अपीयरेंस होती है वो बिल्कुल स्मूथ होती है, इसीलिए इनको विसरल मसल्स भी बोला जाता है और स्मूथ मसल्स भी बोला जाता है। अब यहाँ पे कोई भी स्ट्रिएटेड नहीं है तो इनको नॉन स्ट्रिएटेड मसल्स भी बोला जाता है, यानी इनके तीन नाम हो गए, विसरल हो गया, स्मूथ हो गया, नॉन स्ट्रिएटेड हो गया। इसके अलावा एक और फोर्थ नाम आएगा, क्योंकि इनकी एक्टिविटीज होती है वो do not under the voluntary control, यानी हम चाहकर इनको कंट्रोल नहीं कर सकते इनकी मूवमेंट को नर्वस सिस्टम के द्वारा, तो इसीलिए इनको इनवॉलेंट्री मसल्स भी बोला जाता है। तो इनके चार नाम हो गए, visceral muscle, smooth muscle, non striated और इनवॉलेंट्री मसल्स भी इनको बोला जाता है। क्लियर है? ओके। अब यहां से आपका ए आई neet 2016 में क्वेश्चन आ चुका है, आपको याद रखना है। अब ये कहां पर होती है और क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो यहाँ पर देखिए transportation of food through the digestive tract, उसमें एग्जांपल करता है। और इसके अलावा गेमीट जो है वो जेनिटल ट्रैक्ट के थ्रू पास करने में यहाँ पर भी इनका रोल होता है। क्लियर है? नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्डियक मसल्स के बारे में। अब कार्डियक मसल्स नाम से ही पता है, कार्डियक कहीं पे भी वर्ड आ जाए तो वो हमेशा रिलेट करता है किसके साथ में, हार्ट के साथ में। तो कार्डियक मसल्स है तो वो भी मसल्स किसकी होगी, हार्ट की मसल्स होगी। अब A I P M T 2011 में ऐसे क्वेश्चन आ चुका है इस पैरा से, तो अच्छे से याद रखना है। डायग्राम जो है इसका कौन से चैप्टर में दिया हुआ है, चैप्टर नंबर सेवन में आपके जो मस्कुलर मसल्स दिए हुए हैं वहां पर दिया हुआ है, मस्कुलर टिश्यू के अंदर। अब जो कार्डियक मसल्स होती है उनमें ब्रांचिंग पैटर्न होता है, और यहाँ पर जो कार्डियक मसल्स होती है क्या होता है, उनमें ब्रांचिंग पैटर्न होता है। बट इनके अपीयरेंस की बात करें तो ये स्ट्रिएटेड होती है, जैसे आपकी हमारी वॉलेंट्री मसल्स थी, जैसे स्केलेटल मसल्स थी, वैसे यहाँ पे स्ट्रिएटेड देखने को मिलता है। बट यहाँ पर क्या होता है, एक ब्रांचिंग पैटर्न भी देखने को मिलता है। पर यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये इनवॉलेंट्री होती है, जैसे स्मूथ मसल थी वैसे ये इनवॉलेंट्री होती है, मतलब इनमें दोनों करेक्टर हैं। एक स्केलेटल मसल वाला जो है वो अपीयरेंस वाला है, और जो वॉलेंट्री इनवॉलेंट्री वाला है वो स्मूथ मसल्स वाला है। तो इस टाइप से होता है। और ये किसकी मसल्स होती है, हार्ट की मसल्स होती है। In nature the nervous system does not control their activities, क्योंकि इनको डायरेक्टली नर्वस सिस्टम कंट्रोल नहीं कर सकता है। अब जो हम स्केलेटल मसल्स हमने पढ़ी है, स्केलेटल मसल्स क्या होती है, स्ट्रिएटेड होती है, वॉलेंट्री होती है।
ओके, तो अब हम स्टडी करेंगे स्केलेटल मसल्स को। स्केलेटल मसल्स क्या होती है? स्ट्रिएटेड होती है, वॉलेंट्री होती है। तो उसको हम डिटेल में अंडरस्टैंड करेंगे उसके स्ट्रक्चर के बारे में पहले, एंड then हम मैकेनिज्म देखेंगे कि जो स्केलेटल मसल्स होती है वो कैसे कॉन्ट्रैक्ट करती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्ट्रक्चर के बारे में। तो जो भी स्केलेटल मसल्स होती है ना हमारी बॉडी के अंदर, वो बनती है बहुत सारे नंबर ऑफ मसल्स बंडल से, और मसल्स बंडल्स को बोलते हैं फेसिकल्स, और सिंगल मसल्स बंडल को क्या बोलेंगे? फेसिकल बोलेंगे। बहुत सारे प्लूरल में है तो फेसिकल्स बोल देते हैं। अब ये जितने भी मसल्स बंडल्स होते हैं वो एक दूसरे के पास रहते हैं common collagen connective tissue layer की वजह से। अब यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रही होगी रेड रेड में, तो ये रेड रेड में क्या होती है, ये लेयर होती है, किसकी बनी होती है? कोलेजन कनेक्टिव टिश्यू की। तो ये जितने भी मसल्स बंडल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं वन टू थ्री फोर इस टाइप से, इन सबको पास में रखती है। और ये जो कनेक्टिव टिश्यू की लेयर होती है इसको बोलते हैं फेसिका। इस लेयर को क्या बोला जाएगा? फेसिका बोला जाएगा। अब हर एक जो मसल्स बंडल है ना वहां पे नंबर ऑफ मसल्स फाइबर देखने को मिलते हैं। अब आपके सामने ये डायग्राम है, यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पर आप देखोगे वन टू थ्री फोर और फाइव दिखाए गए हैं। फिफ्थ वाले में हमें थोड़ा सा बाहर से दिखाया गया, उसको बाहर निकाल के मसल्स फाइबर को। बट आपको ये जो पिंक पिंक कलर के अंदर यहाँ पे बहुत सारे सर्कल से बने हुए दिखाई दे रही है, हर एक क्या है, मसल फाइबर है। यहाँ पर क्या है, ये मसल्स फाइबर है। क्लियर है? ओके। अब ये जो एक ईच मसल फाइबर होता है ना, यहाँ पे होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। यहाँ पर हर एक जो मसल्स फाइबर है उसके बाहर क्या होगी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी। और जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होंगे वहां पे हम इसको क्या बोलेंगे, सार्कोलेमा बोलेंगे। अब सार्को कहीं पे वर्ड आए तो समझ लेना वो रिलेट कर रहा है मसल्स के साथ में। किसके साथ में? मसल्स के साथ में। जैसे मैं हर चैप्टर में बता रहा हूँ, जैसे रीनल वर्ड आए तो वो किसके साथ में लिंक कर रहा है, आपका किडनी के साथ में। पल्मोनरी आए तो वो किसके साथ में लिंक कर रहा है, लंग्स के साथ में। इस टाइप से सार्को आए तो किसके साथ में, मसल्स के साथ में। क्लियर है? तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या बोलेंगे, सार्कोलेमा। और यहां पर क्या होता है, सार्कोप्लाज्म। सार्कोप्लाज्म जैसे साइटोप्लाज्म होता है सेल के अंदर, तो यहाँ पे मसल्स के अंदर वो जो प्लाज्म है उसको क्या बोलेंगे, सार्कोप्लाज्म। जैसे न्यूक्लियस के अंदर होता है उसको क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म बोलते हैं, उस टाइप से। अब ये जो मसल्स फाइबर होता है ना वो होता है सिंसाइटियम। अब बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी यहाँ पर मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन होगी, यानी ये जो सार्कोप्लाज्म होता है यहाँ पर बहुत सारी न्यूक्लियस प्रेजेंट होती है। क्लियर है? तो अब आप यहाँ पर ये देख सकते हो, देखिए यहाँ पर एक मसल्स जो है वो मसल फाइबर को, बंडल को जो वो बाहर निकाला गया, उसमें से बहुत सारी हमें क्या दिखाई दे रही है, यहाँ पे मसल फाइबर दिखाई दे रही है। अब ये सार्कोलेमा क्या है, ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसके बारे में जो पिंक कलर में दिखाई दे रही है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्या बोला गया यहाँ पे, सार्कोलेमा बोला गया। और ये सारे क्या है, मसल फाइबर हैं, जिसको मसल सेल भी बोलते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर और क्या दिखाया गया, ब्लड वेसल्स, ब्लड कैपिलरीज दिखाई गई, रेड में आपकी आर्टरीज है और ये ब्लू कलर के अंदर आपकी वेन्स दिखाई गई है। क्लियर है?
ओके, अब जैसे हर एक सेल के अंदर जो यूकैरियोटिक थे वहां पर क्या था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम था। क्या था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम था। तो यहां पर क्या होगा, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा। मैंने बता दिया सार्को वर्ड यानी मसल्स का reticulum of the muscle fibre. ये क्या करता है, स्टोर हाउस कैल्शियम आयन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहां पर जो ये आपका सार्कोप्लाज्म होता है, ठीक है, सॉरी जो आपका सार्कोप्ला सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है वो क्या स्टोर करता है, कैल्शियम आयन को स्टोर करता है। जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या कर रहे थे, लिपिड्स एंड प्रोटीन का सिंथेसिस कर रहे थे, यहाँ पर ऐसे क्या कर रही है, कैल्शियम आयन को स्टोर कर रहा है। ओके, अब आगे लिखा है एक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मसल फाइबर। एक मसल फाइबर का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, presence of a large number of parallelly arrange filaments in the sarcoplasm called myofilaments और मायोफाइब्रिल्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताता हूं। यहाँ पर ये जो आपको एक क्या दिखाई दे रहा है, मसल बंडल दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये मसल्स बंडल हो गया और उसमें से हमने निकाल लिया यहाँ पर ये मसल फाइबर। अब मसल फाइबर मैं मान लेता हूँ ऐसे एक ये सिंपल सा जो है वो मैंने यहाँ पे बना लिया। अब इसके अंदर जब हम देखेंगे ना तो यहाँ पे ऐसे पैरेलल में बहुत सारे फाइबर्स होंगे, उनको क्या बोला गया, मायोफाइब्रिल्स बोला गया। क्या बोला गया उनको, मायोफाइब्रिल्स। और ये क्या है, फिलामेंट्स है। क्लियर है, ये क्या है, फिलामेंट्स यहाँ पर होते हैं। क्लियर है। अगर इसको आप डिटेल में यहाँ पर डायग्राम में देखोगे तो यहाँ पे ये कुछ इस टाइप से दिखाई देगा। ये अगर मैं ये बोलूं कि ये हमारा एक क्या है, मसल फाइबर, और मसल फाइबर को देखने में अंदर से कुछ ऐसा दिखाई देता है। जब हम इसको किसके अंदर देखते हैं, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर देखते हैं तो कुछ ऐसा हमें दिखाई देता है। तो ये इन्होंने बोला। और यहाँ पर ये बहुत सारे पैरेलल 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 एक दूसरे के अंदर बहुत सारे मायोफाइब्रिल्स होते हैं। क्लियर है, ओके। अब ये जो आपके मायोफाइब्रिल्स जिसको बोला गया ये alternate dark and light band होते हैं। यहाँ पे देखिए each myofibril has alternate dark and light band on it. Alternate का मतलब एक के बाद एक। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा, देखिए ये क्या है, लाइट बैंड, ये क्या है, डार्क बैंड, ये क्या है, लाइट बैंड, फिर क्या आ गया, डार्क बैंड। इसी टाइप से, मतलब एक बार लाइट फिर डार्क फिर लाइट फिर डार्क फिर लाइट, इस टाइप से अल्टरनेट में होंगे ये। क्लियर है। अब यहाँ पर ये जो आपको अपीयरेंस दिखाई दे रही है, यही अपीयरेंस तो क्या कहलाती है, आपकी स्ट्रिएटेड अपीयरेंस। क्यों? क्योंकि स्केलेटल मसल्स कहती हो, कैसी होती है, स्ट्रिएटेड होती है। तो लिखा हुआ देखिए डिटेल स्टडी ऑफ मायोफिब्रिल क्या बताइए, यहाँ पे ये स्ट्रिएटेड अपीयरेंस आती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे distribution pattern of two important protein. ये जो आपको लाइट एंड डार्क बैंड दिखाई दे रहे हैं ये एक्चुअल में दो इंपॉर्टेंट प्रोटीन है। कौन कौन सी, एक्टिन प्रोटीन एंड आपकी मायोसिन प्रोटीन। कौन कौन सी प्रोटीन है, actin protein and myosin protein. अब देखिए इसी डायग्राम को अगर हम देखें यहां पर, क्लियर है? तो ये इस टाइप से यहाँ पर इस टाइप से बना हुआ, ये लाइन लाइन यहाँ पर, ये वाली लाइन यहाँ पर, ये आपको इस टाइप से बना हुआ और ये आपके हो गए डार्क बैंड। क्लियर है? तो यहाँ पर ये लाइट बैंड यहाँ पर है, ये डार्क बैंड यहाँ पर है और इसको थोड़ा सा कार्टूनिस्ट की फॉर्म में यानी यहाँ पर इसको दिखाया गया है ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए अगर हम इसका डायग्राम बनाए तो किस टाइप से ये मसल्स अरेंज होती है, क्योंकि यहाँ पर तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा एक्चुअल में, तो इसको थोड़ा सा यहाँ पे बनाया गया है। क्लियर है? अब ये जो लाइट बैंड होते हैं ये होती है आपकी एक्टिन प्रोटीन, ये आपको लाइट कलर में दिखाई दे रही है, ये प्रोटीन होती है आपकी कौन सी प्रोटीन, एक्टिन प्रोटीन। और ये आपको थोड़ी सी डार्क में दिखाई दे रही है, थोड़ी सी डार्क ब्राउनिश कलर में दिखाई दे रही है, ये प्रोटीन कौन सी होगी आपकी, मायोसिन प्रोटीन हो गई। क्लियर हो गया? ये इन्होंने बताने की कोशिश की है। अब देखिए आगे जो हमें बैंड दिखाई दे रहे थे, लाइट बैंड और डार्क बैंड, वो क्या है देखिए, the light band contain actin and is called I band. जो लाइट बैंड होता है उसके अंदर मैंने बता चुका हूं एक्टिन प्रोटीन होगी और उसको आई बैंड बोलते हैं, कंप्लीट फॉर्म होती है इसकी आइसोट्रोपिक बैंड। जो डार्क बैंड होता है उसको ए बैंड बोलते हैं यानी एन आइसोट्रोपिक बैंड, और यहाँ पे कौन सी प्रोटीन होती है, मायोसिन प्रोटीन होती है। क्लियर है? अब both the protein are arrange rod like structure और parallel to each other and also the longitudinal axis of the myofibril. अब यहाँ पर ये जो है ये क्या है, इस टाइप से मैंने आपको बताया था, एक आपका क्या हो गया, ये मसल्स बंडल हो गया। अब मसल बंडल के एक में यहाँ पे क्या हो गई, ये इस टाइप से पैरेलल होंगी एक दूसरे के, और यहाँ पे भी आपको दिखाई दे रही है ये पैरेलल चल रही है। अब देखिए यहाँ पर अगर ये आई बैंड है, यहाँ पर आई बैंड में आप देखो ये क्या बना रहा है, आपका लाइट बैंड बना रहा है एक्टिन का। ये आपका ए बैंड है, ए बैंड के अंदर आपकी ये डार्क वाली है, तो यहाँ पर ये क्या बना रहा है, ए बैंड बना रहा है एनआइसोट्रोपिक मायोसिन का। क्लियर हो गई? ओके, मैं अब आपको थोड़ा थोड़ा सा इस जो है मैं इस डायग्राम से पहले आपको बता देता हूँ, फिर उसके बाद में हम आगे स्टडी भी कर लेते हैं ये क्या लिखा हुआ है, इससे डायग्राम से पहले क्लियर हो जाएगा। देखिए अब ये जो आपके हमने बात करते हैं सबसे पहले इनके बारे में, जो हमने पार्ट बात करी है आई बैंड के बारे में। अब आई बैंड किससे बनते हैं, एक्टिन से बनते हैं। किससे बनते हैं, एक्टिन से बनते हैं। अब ये एक्टिन जो आपके होती हैं प्रोटीन, ये एक जगह से अटैच होते हैं, उसको बोलते हैं जेड लाइन। अब देखिए जेड लाइन से ये इधर अटैच है, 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 इधर अटैच है। क्लियर है? तो या फिर मैं ये बोल सकता हूं कि जो आपका आई बैंड, जो आपका एक्टिन प्रोटीन होता है, उसके बिल्कुल सेंटर में मिलती है जेड लाइन। क्लियर हो गया? ओके, तो अब यहां पर जहां पर आपकी कोई भी दूसरा आपका मायोसिन नहीं है, देखिए यहां पर आई बैंड के अंदर, यहां से आई बैंड के अंदर कोई भी आपको मायोसिन देखने को नहीं मिलेगा। क्लियर है? कोई भी आपको मायोसिन देखने को नहीं मिलता है, उसको बोलते हैं आई बैंड। और कंप्लीटली जहां पर आपका क्या है, आपका ये देख मायोसिन भी है और एक्टिन भी है, पर जहां तक मायोसिन मायोसिन है उसको बोलते हैं ए बैंड। क्लियर है? अब जहां पर एक्टिन नहीं है, केवल और केवल मायोसिन है। अब यहां पर देखिए केवल और केवल मायोसिन है, आई बैंड में आपकी केवल और केवल एक्टिन थी, आपकी यहां पर देखोगे केवल और केवल मायोसिन और एक्टिन नहीं है, तो जो कहां पर केवल और केवल मायोसिन होती है उसको बोलते हैं एच जोन। क्या बोलते हैं? एच जोन बोलते हैं। क्लियर है?
ओके, अब ये जो एच जोन होता है, ये जो आपकी यहाँ पर प्रोटीन है मायोसिन, मायोसिन को आप ये भी बोल सकती हो कि ये जो प्रोटीन होती है ये मायोसिन वाली, ये आपकी थिक प्रोटीन होती है। कैसी प्रोटीन होती है? थिक प्रोटीन होती है। इसके अलावा डार्क बैंड बनाती है इसलिए और कैसी होती है? डार्क होती है। और इनका नाम तो हमने बात ही कर दी, क्या होता है ये? मायोसिन होती है। अब ये जो आपकी एच जोन है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो प्रोटीन है और इसमें जो एच जोन है उसके बिल्कुल सेंटर में एक मेम्ब्रेनस की लेयर होती है। किसकी लेयर होती है? मेम्ब्रेन की लेयर होती है। उस मेम्ब्रेन की लेयर को हम बोलते हैं एम लाइन। क्या बोलते हैं उसको? एम लाइन। अब एम का मतलब यहाँ पर मिडल लाइन है। क्या है यहाँ पर नाम इसका? मिडल लाइन है। क्यों? क्योंकि ये जो आपका ए बैंड है, यानी जो मायोसिन वाली प्रोटीन है, उसके बीच में बिल्कुल सेंटर में जहां से अटैच है उसको बोलते हैं M line, middle line. Clear हो गया? ओके। अब जो आपकी दो जेड लाइन है, यानी जो आई बैंड के बिल्कुल बीच वाली जो लाइन है, दो जेड लाइन है, ये एक फंक्शनल यूनिट होती है, यानी यहीं पे सारा काम होता है, ये एक फंक्शनल यूनिट कहलाती है। अब यहाँ पर जेड लाइन हो गई, फिर एक और जेड लाइन अगर बनाऊंगा तो उसकी बिल्कुल सेम में चीज जो यहाँ पर दिखाई दे रही है ऐसा सेम यहाँ पर होगा। इसी तरह अगर मैं यहाँ पर एक जेड लाइन खींच के और यहाँ पर ये बनाऊंगा तो ये भी सार्कोमेयर होगा और ये जो चीज़ है ये बिल्कुल रिपीट यहाँ पर होगी। क्लियर है? तो ये जो हम इसको जो दो जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन होता है उसको बोलते हैं सार्कोमेयर, और ये होती है एक फंक्शनल यूनिट। क्लियर हो गया आपको? नहीं क्लियर हुआ तो फिर बता देता हूँ। जो लाइट बैंड होते हैं उसको बोलते हैं हम क्या? आई बैंड, और यहाँ पर जो प्रोटीन होती है वो केवल एक्टिन होती है। जो डार्क बैंड होता है उसको हम बोलते हैं ए बैंड, और यहाँ पर एक्टिन मायोसिन आपको दोनों दिखाई दे रही है, पर मेनली हम यहाँ पे मान के चलते हैं मायोसिन प्रोटीन होती है। क्लियर है? जहां पे मायोसिन प्रोटीन ओनली होती है और एक्टिन एब्सेंट होती है उसको बोलते हैं एच जोन। क्लियर है? जो आपका एक्टिन प्रोटीन है उसके बिल्कुल जो सेंटर वाला पोर्शन होता है उसको बोलते हैं जेड लाइन। क्लियर है? ओके। जो एच जोन है, जो आपकी केवल और केवल मायोसिन प्रोटीन होती है उसके बीच में एक लाइन होती है मेम्ब्रेनस की बनी हुई, उसको क्या बोलते हैं? एम लाइन, मिडल लाइन, जो यहाँ पर डायग्राम में नहीं बनाई हुई है। क्लियर है? ओके। अब ये जो दो जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन होता है उसको बोलते हैं सार्कोमेयर, और ये आपकी क्या है, एक फंक्शनल यूनिट होती है। अब यही सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए आपको सामने दिखाई दे जाएगा। एक्टिन फिलामेंट कैसे होते हैं? थिनर होते हैं कंपेयर टू मायोसिन, यानी मायोसिन मैं बता चुका हूँ थिक होते हैं और आपके एक्टिन जो होते हैं वो थिन होते हैं। Hence commonly called thin and thick filament, जो आपका एक्टिन उसको थिन और जो मायोसिन उसको थिक फिलामेंट बोलते हैं। अब बोला गया in the centre of the each of I band, I band के जो सेंटर है, आई बैंड का मतलब एक्टिन वाला, उसके सेंटर में एक इलास्टिक फाइबर होता है Z line which bisect it. ये मैंने आपको बता दी, यहाँ पर ये आपका आई बैंड है, इसके बीच में यहाँ पर ये आपकी बिल्कुल सेंटर में लाइन है जिसको हमने जेड लाइन बोला है। क्लियर है? अब आगे लिखा है द द ये जो आपकी थिन फिलामेंट है firmly attach to the Z line, ये जो थिन फिलामेंट होती है इसी से आपके जो होते हैं वो जेड लाइन से अटैच होते हैं। वो भी मैंने आपको बताया था कि जो थिन फिलामेंट होते हैं वो अटैच होते हैं जेड लाइन से। अब जो थिक फिलामेंट होती है in the A band are also held together by middle of this band by the thin fibrous membrane called the M line. अब मैंने बताया कि यहाँ पे डायग्राम में आपको वो एम लाइन नहीं बनाई गई है, बट ये जो यहाँ पे बोला गया कि थिक फिलामेंट के बीच में एक मेम्ब्रेनस लेयर होती है जिसको बोलते हैं एम लाइन, जिसको हम मिडल लाइन भी बोलते हैं।
यही यहाँ पे इन्होंने बताने की कोशिश की है। आई होप आपको ये एम लाइन वाला कंसेप्ट आपको समझ में आ चुका होगा। अब ये जो ए बैंड और आई बैंड है arrange alternately throughout the length of the myofibril, ये आपके मायोफिब्रिल में बिल्कुल अरेंज अल्टरनेट होते हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक। क्लियर है। अब आगे लिखा है the portion of the myofibril between the two successive journey is considered as the functional unit of contraction is called a sarcomere. तो कॉन्ट्रैक्शन का एक फंक्शनल यूनिट क्या कहलाती है, सार्कोमियर। तो दो जेड लाइन के बीच का जो पोर्शन होता है उसको बोलते हैं सार्कोमियर। यहाँ से A I P M T 2001 में क्वेश्चन आ चुका है। क्लियर है, ओके। जब रेस्टिंग स्टेज पे होता है, यानी यहाँ पर कोई भी कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर क्या होता है, edge of thin filament on either side of the thick filament partially over of the three free end of the thick filament leaving the central part of the thick filament. The central part of the thick filament not overlaid by the thin filament is called the Z zone. तो ये जो हमें डायग्राम दिखाई दे रहा है ये बिल्कुल रेस्टिंग स्टेज का है, जब कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा है। तो कॉन्ट्रैक्शन जब नहीं हो रहा है तो यहाँ पर ये थिन फिलामेंट जो होते हैं वो ओवरलैप नहीं करते हैं कंप्लीटली थिक फिलामेंट को, तो वो कहलाता है एच जोन। जब कॉन्ट्रैक्शन होने लगेगा ना तो हम क्या देखेंगे कि ये जो आपका पोर्शन है ये थिन फिलामेंट एक दूसरे के बिल्कुल पास आ जाएंगे और इसको कंप्लीटली ओवरलैप कर लेंगे, तो वहाँ पे एच जोन जो होता है वो बिल्कुल रिड्यूस हो जाएगा। क्लियर है। और ये डायग्राम किसका है, रेस्टिंग स्टेज का है, जब यहाँ पर कोई भी कॉन्ट्रैक्शन नहीं हो रहा है उस टाइम का, तो उस टाइम एच जोन बनता है। क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं जो हमने एक्टिन और मायोसिन पढ़ा है उनके स्ट्रक्चर के बारे में। तो यहाँ पे इन्होंने यही बोला है कि स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, यानी पहले बात करते हैं एक्टिन की, देन हम बात करेंगे मायोसिन की। एक्टिन फिलामेंट जो होता है ना वो filamentous actin helically wound to each other, यहाँ पर जो है वो बनता है किस टाइप से, टू फिलामेंटस एक्टिन से। मैं सिंपल सिंपल आपको पहले एक्टिन बता देता हूं, फिर आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए दो एफ एक्टिन है, ये दो एफ एक्टिन एक दूसरे के हेलिकली ऐसे अरेंज होते हैं। मान लीजिए ये मोतियों की माला, जैसे मोती होते हैं ना मोती, ये किसकी माला है, मोतियों की माला है। क्लियर है। और यहाँ पर ये जो आपको ट्रोपोमायोसिन दिखा रहा है ना, ये मान लीजिए गोल्ड चेन है, सोने की चेन है, ये क्या है, गोल्ड चेन है। क्लियर है। और ये जो ट्रोपोनिन है इसको ये मान लीजिए ये डायमंड है। तो आप सिंपल क्या काम कर लीजिए, माला ऐसे होती है, उसको यहाँ से पकड़ के और यहाँ से पकड़ के जब थोड़ा सा रोटेट करोगे तो वो कुछ इस टाइप से बन जाएगी। तो सबसे पहले मोतियों की माला को रोटेट कर दीजिए, फिर एक गोल्ड चेन लीजिए, उसको भी इसके बिल्कुल सेम साइज का लीजिए, उसको रोटेट कर दीजिए, फिर आपके डायमंड लीजिए और कहीं कहीं पर उन डायमंड्स को रख दीजिए उन मालाओं पर, तो ये बन जाएगा आपका एक्टिन। अब कैसे बनेगा, सिंपल सिंपल देखिए, ये होती है आपकी एफ एक्टिन। एफ एक्टिन बनती है बहुत सारी मोनोमर यूनिट से। यहाँ पे दिखाई दे रही है एक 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 जो डॉट दिखाई दे रही है मोनोमर है। ये मोनोमर जो होता है इसको बोलते हैं जी ग्लोबुलिन। क्या बोलते हैं इसको, जी ग्लोबुलिन, यानी ग्लोबुलर एक्टिन। क्या बोलते हैं इसको, ग्लोबुलर एक्टिन जो प्रोटीन होते हैं ये मोनोमर होते हैं, ये बहुत सारे मिलकर क्या बनाते हैं, एफ एक्टिन बनाते हैं, यानी फिलामेंटस एक्टिन आपके बनाते हैं। क्लियर हो गया, ओके। उसके बाद में होता है ट्रोपोसिन। यहाँ पर ये क्या होता है, ट्रोपोसिन। और यहाँ पर ये होते हैं ट्रोपोनिन जो आपके रेगुलर इंटरवल पे होते हैं। ये जो ट्रोपोनिन होते हैं या क्या करते हैं, जो एक्टिव साइट होती है मायोसिन की उसको कवर करके रखते हैं। क्लियर हो गया, ओके। अब ये सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, आपको अभी समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर ईच फिलामेंट सबसे पहले यहाँ पे एफ एक्टिन यानी फिलामेंट एक्टिन जो है वो हेलिकली वाउंड है ईच अदर। अब एफ एक्टिन जो वो पॉलीमर है मोनोमरिक यानी ग्लोबुलर एक्टिन की है, यहाँ पे बताने की कोशिश की है। ये जो एफ एक्टिन है यहाँ पे डॉट डॉट ग्रीन कलर में दिखाई दे रही है, क्या है आपके ग्लोबुलर एक्टिन है, इनका मोनोमर बनके ये एक आपकी पॉलीमर बनी है। क्लियर है। उसके बाद में अलग two filamentous of another protein होते हैं ट्रोपोमायोसिन। ट्रोपोमायोसिन मैंने आपको बोला था जैसे गोल्ड चेन ले लीजिए वैसे ये देखिए गोल्ड चेन उसके बिल्कुल साथ साथ में पैरेलल ऐसे ही चलेगी, ये इन्होंने बताया। अब ये क्या बताया, tropomyosin also run close to the F actin throughout it length, तो उसकी कंप्लीट लेंथ में ये भी बिल्कुल पैरेलल चलती है। A complex protein troponin is distributed at regular interval. मैंने बोला था ट्रोपोनिन ऐसे मान लीजिए आपके डायमंड है थ्री थ्री के, वो डिस्ट्रीब्यूट होंगे रेगुलर इंटरवल पे of the tropomyosin. In the resting stage, जब बिल्कुल रेस्ट में है तो यहाँ पे क्या है, ए सब यूनिट ऑफ ट्रोपोनिन, जो ट्रोपोनिन है जिसको हमने डायमंड बोला है, उसकी एक सब यूनिट क्या करेगी, मास्क द, मास्क का मतलब कवर करना, जैसे कोविड में मास्क को क्या कर रहे थे आप, मास्क से क्या कर रहे थे, नोज माउथ को कवर कर रहे थे, उस टाइप से। Mask the active binding site for myosin, तो जो मायोसिन की एक्टिव बाइंडिंग साइट है उसको मास्क करने का काम किसका है, ट्रोपोनिन का है, ऑन द एक्टिन फिलामेंट. तो यहाँ पे जो एक्टिन फिलामेंट होता है, यहाँ पे एक एक्टिव बाइंडिंग साइट होती है, उसको कवर कौन करके रखता है, ट्रोपोनिन कवर करके रखता है। क्लियर है। अब हम बात करते हैं मायोसिन प्रोटीन के बारे में। अब मायोसिन प्रोटीन जो होती है वो थिक प्रोटीन होती है, ये तो आपको पता ही है, ये भी एक पॉलीमराइज प्रोटीन है। और यहाँ पर बहुत सारी मेनोमरिक प्रोटीन को बोलते हैं मेरोमायोसिन। क्या बोलते हैं, मेरोमायोसिन। अब आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, देखिए ये क्या है आपकी मायोसिन है। मायोसिन में ये जो आपको प्रोटीन दिखाई दे रही है ये भी पॉलीमर है और ये किससे बनी है, मेरोमायोसिन से बनी है। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा एक्टिन बाइंडिंग साइट, ये मैं आपको समझ में आ गया, एक्टिन बाइंडिंग साइट है ये एक्टिन बाइंडिंग साइट जिसको कवर कर रखा है, अभी मास्क कर रखा है किसने, ट्रोपोनिन की सब यूनिट ने जिसको मास्क कर रखा है वो यहाँ पे एक्टिन से बाइंड होगी वो वाली। क्लियर है। फिर है एटीपी बाइंडिंग साइट, यानी वो जो एक्टिव साइट है उसको। अब यहाँ पर हो गया आपका हेड और ये हो गया आपका क्रॉस आर्म। अब यहाँ पर देखिए जो ये आपका क्रॉस आर्म होता है ना, ये जो क्रॉस आर्म होता है ये किससे बनता है, तो ये आपका बनता है हेड से। एक तो बनता है किससे, हेड से। एंड ये जो आपकी यहाँ पर ये वाला जो पोर्शन दिखाया गया इसको बोलते हैं शॉर्ट आर्म। इसको क्या बोलते हैं, शॉर्ट आर्म बोलते हैं। तो हेड और शॉर्ट आर्म मिलके बनाता है क्रॉस आर्म। हेड और शॉर्ट आर्म मिलके बनाता है क्या, क्रॉस आर्म। और ये जो आपका पीछे वाला पोर्शन है ये वाला, इसको क्या बोलते हैं, टेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, टेल बोलते हैं। तो ये जो क्रॉस आर्म है जिसके अंदर हेड और आपका क्या आता है, शॉर्ट आर्म आता है, ये जो मेरोमायोसिन है ये हैवी मेरोमायोसिन है। क्या है ये, हैवी मेरोमायोसिन है, तो इसके लिए एच एम एम बोलते हैं। ये जो टेल है यहाँ पर लाइट मेरोमायोसिन है, तो इसको बोलते हैं एल एम एम। क्या बोलते हैं, एल एम एम, यानी लाइट मेरोमायोसिन। इस टाइप से ये जो प्रोटीन बनती है। अब आपके सामने देख लीजिए, सबसे पहले ये समझ में आ गया कि जो मायोसिन होती है वो मोनोमरिक प्रोटीन मेरोमायोसिन से बनती है। यहाँ पर ये थिक फिलामेंट बनाती है। अब जो मेरोमायोसिन होती है उसमें टू इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, एक ग्लोबुलर होट हेड होता है और एक शॉर्ट आर्म होता है और एक टेल होती है। ये समझ में आ गया, यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर ये आपका क्या है, हेड है, यहाँ पर क्या है, शॉर्ट आर्म है, और ये क्या है आपकी टेल है, और ये क्या आपका शॉर्ट आर्म है। So head plus short arm क्या बनाती है, क्रॉस आर्म बनाती है। ये यहाँ पे आपको समझ में आ चुका होगा। ये देखिए आगे, The former being bold the heavy meromyosin है, फॉर्मर किसको, ग्लोबुलर हेड को और शॉर्ट आर्म को। The latter is the let आपकी लाइट मेरोमाइसिन। लाइट मेरोमाइसिन कौन सी, ये जो आपकी टेल हो गई इसको। देखिए द एच एम एम हेड जो आपका हैवी मेरोमाइसिन है इसके अंदर क्या आता है, देखिए the head and the short arm, that is the head and the short arm project outward at regular descent and angle from each other from the surface of a polymerized myosin filament is known as cross arm। तो यहाँ पर आप देखोगे इन्होंने क्या बनाया, एक एंगल बनाया थोड़ा सा। अगर ये ऐसे डायरेक्ट चल रहे थे सही से तो यहाँ पे ये क्या हो गया, एक एंगल हो गया। ये एंगल बना रहे हैं किसके साथ में, जो आपकी लाइट के साथ में हैवी मेरोमाइसिन एक एंगल बना रहे हैं, ये इन्होंने बताने की कोशिश की है। ये रेगुलर इंटरवल पे होता है। जो ग्लोबुलर हेड है वहां पर active ATPase enzyme and binding site for ATP and active site for actin के लिए भी होती है। तो ये आपको यहाँ पर जो डायग्राम में दिखा है ये सब कुछ यहाँ पर होता है, एक्टिव बाइंडिंग साइट और एटीपी बाइंडिंग साइट यहाँ पर होती है। क्लियर है, यही सब कुछ स्ट्रक्चर के बारे में बात की है। अब हम बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन, यानी जो मसल कॉन्ट्रैक्शन होती है उसमें कौन सा मैकेनिज्म होता है। तो इसको बेस्ट एक्सप्लेन कर सकते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी के द्वारा। कौन सी थ्योरी? Sliding filament theory. अब ये थ्योरी क्या कहती है कि जब कोई भी मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है ना, कोई भी मसल फाइबर कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वहां पर sliding of the thin filament over the thick filament, यानी जो हम डायग्राम में देख के आए थे कि जो हमारी एक्टिन फिलामेंट है वो स्लाइड करेगी किसके ऊपर, मायोसिन के ऊपर। क्लियर है। अब यहाँ पर इसमें आपको ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट याद रखनी है कि जो आपका हेड रीजन है वहां पे एक तो है एटीपी बाइंडिंग साइट, क्या है, ATP binding site, and setting second कौन सी आपकी एक्टिन बाइंडिंग साइट, यानी जो एक्टिन है वहां पर जो आपकी लाइट बैंड है, जो एक्टिन फिलामेंट है वो यहां पर आके बाइंड करेगा और एटीपी बाइंडिंग साइट यानी यहां पर एटीपी आएगी और वो यहां पर ब्रेक डाउन होगी किसके अंदर, एडिनो डाइफॉस्फेट प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के अंदर। ये दोनों चीजें आपको अगर समझ में आ गई तो यहां पर आपको ये मैकेनिज्म बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। इसके अलावा एक बार वो डायग्राम देख लेना जो आपको दिया हुआ है ncert के नेक्स्ट चैप्टर में 21.5 जो डायग्राम है वहां पर जो है वो आपका रिफ्लेक्स आर्क वाला जो डायग्राम है वो भी आपको देख लेना, एक बार मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर उसका रोल भी होता है, क्यों? क्योंकि वहां पर भी क्या होता है, रिफ्लेक्स आर्क में भी हमारी मसल जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट करती है, तो उसका कुछ एक जो डायग्राम है उससे आपको समझ में आ जाएगा। अब इस डायग्राम में क्या दिया होता है, जो आपको डायग्राम है वहां पर पहले सिग्नल जाता है मसल से किसके पास में, सीएनएस के पास में। जो सिग्नल लेके जाते हैं वो एफेरेंट आते हैं और जो सिग्नल वहां पे मोटर होता है फिर वहां से जो सिग्नल आता है मोटर सिग्नल के थ्रू उसको क्या बोलते हैं, इफिरेंट बोलते हैं। क्लियर है। तो यहाँ पर यही होगा, हम केवल जो एफेरेंट सिग्नल जा रहा है उसकी बात नहीं करेंगे, जो सीएनएस से सिग्नल आ रहा है उसकी यहाँ पर बात की गई है। ये देखिए मसल कॉन्ट्रेक्शन कब इनिशिएट होती है, कब स्टार्ट होती है? जब signal sent by the CNS, central nervous system, motor neuron के थ्रू जो इफेरेंट आता है उस मोटर न्यूरॉन के थ्रू जो होता है, जब सीएनएस सिग्नल भेजता है तब वहां पर स्टार्ट होती है मसल कॉन्ट्रेक्शन। तो इसका मतलब है सबसे पहले क्या आएगा, सीएनएस से सिग्नल आएगा मोटर न्यूरॉन के थ्रू। अब ये जो मोटर न्यूरॉन होती है वो मसल फाइबर के साथ में जब कनेक्ट होती है तो उसको बोलते हैं मोटर यूनिट। मोटर यूनिट क्या होती है? Motor neuron plus muscle fibre को क्या बोलते हैं? मोटर यूनिट बोलते हैं। क्लियर है? अब ये एक जंक्शन बनाता है, जो आपका मोटर यूनिट होता है ना, ये एक जंक्शन बनाता है। देखिए, the junction between the motor neuron and the sarcolemma of the muscle fibre, यानी यहां पर जो sarcolemma of the muscle fibre है, यहां पर आपकी मोटर न्यूरॉन जो होती है उसका एंड पार्ट आ जाता है, वहां पर जाके वो खत्म हो जाती है, तो उसको क्या बोलते हैं, is called the neuromuscular junction. उसको क्या बोला जाता है? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन बोला जाता है। न्यूरो मतलब यहाँ पे नर्व आई है, कौन सी? मोटर न्यूरॉन, मस्कुलर यहाँ पे मसल्स है, इन दोनों का जंक्शन हो गया, उसको नाम क्या दिया गया? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। या फिर यहाँ पर ऐसा भी बोल सकते हो मोटर एंड प्लेट। क्यों? क्योंकि जो ये मोटर यूनिट बनाई है इसकी यहाँ पर बिल्कुल एंड आ चुका है, तो यहाँ पर इसको बोलते हैं मोटर एंड प्लेट। क्लियर हो गया, ये चीज समझ में आ गई। अब आपको याद रखना है कि जहां पे हमने बात की एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यहां पर वो था सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और वहां पर क्या थे आपके बहुत सारे कैल्शियम आयन थे। अब देखिए सीएनएस से आपका मोटर एंड प्लेट तक सिग्नल कैसे आएगा? Neural signal reaching the junction, कौन सा junction? Neuromuscular junction. Release a neurotransmitter, कौन से ट्रांसमीटर? एसिटाइल कोलाइन। यहां पर क्या होता है, जो आपका सिग्नल आ रहा है, नेक्स्ट चैप्टर में हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं नर्वस सिस्टम वाले के अंदर, तो ये कुछ न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज करते हैं और यहाँ पर क्या होता है, एसिटाइल कोलाइन केमिकल्स होते हैं। ये क्या करता है, एक एक्शन पोटेंशियल को जनरेट करता है, किसके अंदर? सार्कोलेमा के अंदर। किसके अंदर रिलीज करता है? सार्कोलेमा के अंदर एक एक्शन पोटेंशियल को जनरेट करता है, जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं वो यहाँ पर रिलीज होने के बाद में। इससे क्या होता है, this spread through the muscle fibre, पूरी मसल फाइबर में स्प्रेड हो जाएगा, cause the release of calcium ion into the sarcoplasma. जो हमारे एंडोप्लाज्मिक यानी सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर जो कैल्शियम आयन थे उनको रिलीज कर दिया जाता है। अब ये जो नेक्स्ट लाइन लिखी हुई है यहाँ से 2016 में क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए ध्यान से, क्योंकि जैसे ये सिग्नल जो एसिटाइल कोलाइन वाला सार्कोप्लाज्मा के अंदर आता है वहां पर आपके कैल्शियम आयन रिलीज करते हैं, तो जैसे जैसे आपका जो आपका मसल फाइबर है उसके अंदर कैल्शियम आयन का लेवल बढ़ता है, तो यहाँ पर क्या होता है, to the binding of calcium with a sub unit of troponin. जैसे जैसे कैल्शियम आयन का लेवल बढ़ेगा ये बाइंड कर जाएंगे, binding of calcium with a sub unit of troponin. Troponin समझ में आ गया, जो हमारी जिसको हमने डायमंड बताया था वो वाले जो रेगुलर पार्ट पे थे वहां पर बाइंड कर जाएगा on the actin filament and thereby remove the masking of active site for myosin. और मैंने बताया था कि जब रेस्टिंग स्टेज पे होता है तो ये मास्क करके रखता है ट्रोपोनिन, किसको, जो एक्टिव बाइंडिंग साइट होती है मायोसिन के लिए उसको। बट अब क्योंकि हम मसल को कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे हैं तो यहाँ पे जो कैल्शियम आयन है वो क्या कर देते हैं, जो यहाँ पे मास्किंग साइट है आपकी मायोसिन के लिए एक्टिन फिलामेंट पे उसको रिमूव कर देते हैं।
अब क्योंकि दोनों चीजें क्लियर हो गई, यहाँ पर एक्टिन बाइंडिंग साइट जो थी हमारी किसके अंदर, मायोसिन के अंदर, आपको ये यहाँ पर ये देखिए, अब क्योंकि ये एक्टिव हो चुकी है तो यहाँ पर जो एक्टिन बाइंडिंग साइट है यहाँ पे एक्टिन भी बाइंड करेगा ये वाला पोर्शन, और एटीपी बाइंडिंग साइट है तो एटीपी बाइंड करेगा और एटीपी यूज होगा। तभी आप देखते हो मसल कॉन्ट्रेक्शन, जब भी हम एक्सरसाइज करते हैं तो एनर्जी यूज होती है, क्यों? क्योंकि वहां पर एटीपी वो यूज हो रही है, इसलिए। क्लियर है? देखिए using utilising the energy from ATP hydrolyse, और एनर्जी कहां से यूज कर रहा है, एटीपी जो बाइंडिंग साइट थी वहां से। The myosin head now binds to the exposed actin site to actin to form a cross bridge, और ये क्या बना लेता है, क्रॉस ब्रिज बना लेता है। अब मैं आपको यहां से ध्यान से समझाता हूं, इस डायग्राम से समझिए। ये एक्टिन फिलामेंट है, ये आपका एडीपी और आपका इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है, ये सिंपल स्टार्ट स्टार्ट है, यहाँ पे अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। फिर उसके बाद में क्या होता है, यहाँ पर कैल्शियम आयन बहुत सारे रिलीज होते हैं, आपका सीएनएस से सिग्नल आता है, वो न्यूरोट्रांसमीटर सिग्नल भेजता है और उसकी वजह से जो आपके एंडोप्लाज्मिक है वो बहुत सारे कैल्शियम आयन रिलीज कर देते हैं। उसकी वजह से क्या होता है, जो आपका कैल्शियम आयन रिलीज होने के बाद में जो ट्रोपोनिन पे बाइंडिंग साइट थी वो एक्टिव हो जाती है, और यहाँ पर जो आपकी ये देखिए, अब यहाँ पर एक्टिव होने के बाद में ये एक्टिन जो फिलामेंट है वो इस थिक फिलामेंट के जो हेड वाला रीजन है वहाँ पर बाइंड कर चुका है, इनके बीच में क्या बन चुका है, क्रॉस ब्रिज बन चुका है। इसके अलावा जो मायोसिन हेड है वहाँ पर आप देखोगे जो एटीपी है वो यूज कर ली गई है, क्या हो गया वहाँ पे एटीपी को यूज किया गया है और फॉर्मेशन ऑफ क्रॉस ब्रिज हो चुका है। फिर जैसे ही स्लाइड होता है, थोड़ा सा स्लाइडिंग आगे की तरफ होता है, क्यों? क्योंकि इसका मैकेनिज्म क्या था, जो थिन फिलामेंट है वो स्लाइड करेंगे किसके ऊपर, थिक फिलामेंट के, तो थोड़ा सा स्लाइडिंग होते ही क्या होगा आपका नेक्स्ट वापिस से क्या होगा, ये एक्टिव हो जाएगा दोबारा से, और दोबारा से क्या होगा, एक जो आपकी एटीपी है उसके लिए फ्री हो जाएगा और एक और एटीपी यहाँ पर आके बाइंड कर जाएगा, फिर एक और एटीपी को यहाँ पर ये यूज कर लेगा। देखिए ब्रेकिंग ऑफ क्रॉसिंग ब्रिज, फिर एक, एक और एटीपी को ये यूज कर लेगा, फिर वापस वो इस तरह से, तो इस तरह से क्या होगा, एटीपी यूज करता जाएगा और एक्टिव साइट जो है एक्टिन वाली वहां पर वो अटैच होता जाएगा, वापस एटीपी यूज करेगा और अटैच हो जाएगा, फिर एटीपी यूज करेगा अटैच हो जाएगा, और इस तरह से क्या करेगा, जो हमारा ये थिन फिलामेंट है इसको इधर स्लाइड करता रहेगा, किधर स्लाइड करता रहेगा, जो हमारी एम लाइन थी उसकी तरफ स्लाइड करता रहेगा। अगर अभी नहीं आ रहा तो मैं आपको इस डायग्राम से समझाता हूँ हो क्या रहा है। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो आपके थिन फिलामेंट है इसको इस वाले को इधर स्लाइड करेगा, इस वाले को इधर स्लाइड करेगा, तो ये इधर आएगा, दोनों एक दूसरे के आमने सामने आते रहेंगे और धीरे धीरे ये पूरा जो है वो ओवरलैप हो जाएगा। क्लियर है? उसकी वजह से ये जो सार्कोमेयर का आपको साइज दिखा रहा है, जो जेड लाइन है, क्यों? क्योंकि ये जो थिन फिलामेंट है इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, तो ये जो आपका जेड लाइन है वो क्या होती जाएगी, एक दूसरे के पास आती जाएगी। अगर ये इधर आ रहा है तो ये जेड लाइन भी क्या होगी, एक दूसरे के पास में आएगी। और ये जो आपको स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पर एच जोन, ये भी कम होता जाएगा। क्यों? क्योंकि ये जो आपको थिन फिलामेंट है ये एक दूसरे के ऊपर आते जाएंगे और हर बार जब एक स्लाइडिंग हो रही है तो एक एटीपी यूज कर रहा है, इस टाइप से, इस टाइप से यहाँ पे बताया गया है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि कैसे क्रॉस ब्रिज बनता है और कैसे एटीपी हाइड्रोलाइज होती है। अब इससे होता क्या, देखिए this pulls the attach actin filament toward the centre of the A band. तो ए बैंड कौन सा था आपको समझ में आ चुका होगा, जो मायोसिन वाला बैंड था उसमें सेंटर जो एम लाइन थी उसकी तरफ यहाँ पे उनको क्या कर रहा है, एक दूसरे को आ, आपको पुल कर रहा है।
The Z line attach to the actin are also pulled inward. तो जेड लाइन अब एक दूसरे की तरफ आ रही है, thereby causing the shortening of the sarcomere. क्यों? क्योंकि दो जेड लाइन के बीच वाला ही क्या कहलाता है, आपका सार्कोमेयर कहलाता है। तो जेड लाइन भी क्या आएगी, एक दूसरे के पास आएगी, दैट इज द कॉन्ट्रेक्शन. ये क्या होता है, कॉन्ट्रेक्शन होता है। अब ये वाला पैराग्राफ जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ए I P M T 2006 में, neet 2013 में, neet 2018 में और neet 2021 में क्वेश्चन आ चुका है। तो ये पैराग्राफ यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना है। यहाँ पे ये पूछा जाता है कौन शॉर्ट हो रहा है, कौन लॉन्ग रह रहा है, किसकी साइज जो वो मेंटेन है, ये सब कुछ क्लियर है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो सबसे पहले आप देखिए जेड लाइन जो वो एक दूसरे के पास में आ रहा है, इसका मतलब सार्कोमेयर शॉर्ट हो रहा है, क्लियर है, ये याद रखना है। ए बैंड बिल्कुल रिमेन सेम रहेगा। It is clear from the above slide that during the shortening of the muscle contraction the I band get reduce. I band जो है वो कम हो रहा है। क्यों कम हो रहा है? क्योंकि जो आपकी जेड लाइन है वो एक दूसरे के पास में आ रही है। तो जेड लाइन अगर एक दूसरे के पास में आएगी तो आपका थिक फिलामेंट तो उतना ही रहेगा, बट आई बैंड धीरे धीरे रिड्यूस होगा। ए बैंड जो वो retain the length, A band की कहीं कुछ नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो मायोसिन है वो तो उतना का उतना ही रहेगा, वो कहीं पर भी नहीं आ रहा, केवल उसके ऊपर जो वो थिन फिलामेंट आ रहा है। तो केवल थिन फिलामेंट वाला जो पोर्शन है, जो लाइट बैंड है, वो क्या हो रहा है, थोड़ा सा शॉर्ट हो रहा है, क्लियर है। आगे लिखा है the myosin release the ADP and inorganic phosphate. क्योंकि एटीपी को यूज जब ब्रेक डाउन करेंगे तो यही तो होता है, जो आपका एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बन जाता है और ये रिलैक्स स्टेट में चला जाता है। अब जैसे ही रिलैक्स स्टेट में जाएगा, एक new ATP binding site and cross bridge is broken, तो क्रॉस ब्रिज ब्रोकन हो जाएगा और एटीपी बाइंड वापस हो जाएगी। The ATP is again hydrolysed, उसके बाद में वापस एटीपी यूज होगी by the head and the cycle of cross bridge formation चलता रहेगा continue, and breaking breakage is repeating causing further sliding, और फिर ऐसे स्लाइडिंग होता रहेगा। अब ये डायग्राम समझ लीजिए, जहां से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये देखिए ये ए बैंड है, यहाँ पे सिंपल लाइन का मतलब है एक्टिन फिलामेंट और किसी लाइन के ऊपर जैसे ऐसे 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 बनाए गए वो आपकी मायोसिन है। ये चीज़ क्लियर होगी। तो यहाँ पर ये आपका क्या है, ये आपका ए बैंड है, यहाँ पे दिखाया गया। ये देखिए ये ए बैंड है, ये आई बैंड है, ये एच जोन है। अब ध्यान से देखिए एच जोन अभी तक है यहाँ पर, अभी इतना हो गया और अब तो यहाँ पर कोई भी एच जोन नहीं रहा है। तो इसका मतलब एच जोन जो है जब मैक्सिमम कॉन्ट्रेक्शन हो जाता है तो वहां पर कोई भी एच जोन प्रेजेंट नहीं रहता है। क्लियर होगा, ये चीज़ समझ में आ गई। अब आई बैंड देखो पहले इतना है, फिर देखो यहाँ पर ये शॉर्ट हो गया और फिर यहाँ पर तो कहीं पर आई बैंड दिखाई नहीं दे रहा। इसका मतलब जब मैक्सिमम कॉन्ट्रेक्शन हो जाता है तो आई बैंड जो होता है वो भी नहीं रहता, केवल और केवल क्या रहता है आपका ए बैंड जो है वो अब भी उतना का उतना रहता है। इसके अलावा देखो जेड लाइन यहाँ पर है, पहले यहाँ पर है, ये तो सिंपल है, पहले देखो यहाँ पे इतना कम हो गया साइज, यहाँ पर आ चुकी है, फिर यहाँ पर इतना कम हो गया साइज, यहाँ पर इतना आ गया, मतलब सार्कोमेयर का साइज जो होता है वो कम होता जाता है। ये चीज़ आप याद रखनी होती है। रिलैक्स स्टेज है, कॉन्ट्रैक्शन और मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन के अंदर ये डिफरेंस यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये आपको याद रखना है।
क्लियर है। अब ये प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहेगा। कंटिन्यू कब तक चलता रहेगा? जब तक आपके कैल्शियम आयन जो है वो वापस आपके सार्कोप्लाज्मिक सिस्टर्नी में नहीं चले जाते हैं। किस में नहीं चले जाते हैं? आपके सार्कोप्लाज्मिक सिस्टर्नी में नहीं चले जाते हैं। यानी ये गोल्गी बॉडी की बात कर रहा है यहाँ पर। सिस्टर्नी, अगर आपको cell the unit of life वाला चैप्टर याद है तो सिस्टर्नी कहाँ था? गोल्गी बॉडी के अंदर था, जहाँ से कई बार neet में क्वेश्चन भी आया। Resulting in the masking of the actin filament. तो जैसे ही क्योंकि कैल्शियम आयन था वही तो अनमास्क कर रहा था, और यहाँ से neet 2016 में क्वेश्चन भी पूछा गया था। अब कैल्शियम आयन अगर वहां पर नहीं है तो जो आपकी एक्टिन जो फिलामेंट साइट है वो वापस से मास्क हो जाएगी, वहां पर कवरिंग आ जाएगी वापस से। This cause the return of the Z line back to their normal position. उसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो जेड लाइन है वो वापस अपनी पोजीशन पे चले जाएंगे, that is relaxation यहाँ पे हो जाएगा। क्लियर है। अब आगे लिखा है the reaction time of the fibre can vary in different muscle. ये जो रिएक्शन टाइम है ये अलग अलग मसल्स के अंदर अलग अलग हो सकता है, और अगर बहुत ज़्यादा रिपीटेड एक्टिवेशन हो गया तो उसकी वजह से क्या होगा, लैक्टिक एसिड का एक्यूमुलेशन होने लगेगा। क्यों? क्योंकि वहां पे एन एरोबिक ब्रेकडाउन हो जाएगा ग्लाइकोजन का, इसलिए। और अगर एन एरोबिक ब्रेकडाउन हो गया मसल्स के अंदर तो वहाँ पे क्या हो जाएगी, मसल्स फैटिक हो जाएगी। इसीलिए आप, आप देखते हो कि कोई भी एक्सरसाइज उससे पहले थोड़ा सा वार्म अप किया जाता है, उसके बाद जो है वो एक्सरसाइज की जाती है। अगर आप एक ही दम बहुत सारी एक्सरसाइज कर लेते हो मसल्स का वहाँ पे एक्चुअल में हो क्या रहता है, contract relax contract relax contract relax, यही चलता रहता है मसल्स का। तो अगर एकदम से ज़्यादा हो जाएगी तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, फैटिक हो जाता है मसल्स का, इसलिए। अब मसल फाइबर को है वो दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। किस किस पार्ट में डिवाइड किया गया है? एक को हम बोलते हैं रेड फाइबर, क्लियर है, और एक को बोलते हैं व्हाइट फाइबर। अब ये रेड फाइबर और व्हाइट फाइबर क्या होते हैं ये देखिए। मसल्स में जहां पे red colour oxygen storing pigment जिसको मायोग्लोबिन बोलते हैं, अगर वो बहुत ज्यादा हाई है, आपका जो ऑक्सीजन स्टोर करती है मसल्स, वो जो आपका रेड कलर का पिगमेंट होता है उसको बोला जाता है मायोग्लोबिन। अगर ये मायोग्लोबिन बहुत ज़्यादा है तो यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि पिगमेंट ही रेड कलर का है तो वो जो मसल्स होगी उसकी अपीयरेंस कैसे आएगी, रेडिश आएगी, इसलिए इस मसल्स को बोला जाता है रेड फाइबर। इसके अलावा ये जो रेड फाइबर होते हैं यहाँ पर प्लेंटी ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया भी होते हैं। क्यों? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया क्या काम करते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन का काम करते हैं। तो यहाँ पे ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा स्टोर है तो वो एरोबिक रेस्पिरेशन भी अच्छे से कर पाएगा, तो वहाँ पे प्लेंटी ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया भी होंगे। और ये माइटोकॉन्ड्रिया क्या करेंगे, जो आपका लार्ज अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है उसका यूज करेंगे और क्या करेंगे, stored in them for the ATP production, वहाँ पे वो एटीपी का प्रोडक्शन करेंगे। इसलिए यहाँ पर ये जो रेड फाइबर होते हैं इसको एरोबिक मसल्स भी बोला जाता है। वहीं पर अगर हम बात करें व्हाइट फाइबर की, तो व्हाइट फाइबर में क्या होता है, some of the muscle possess less quantity of myoglobin, यानी यहाँ पर जो मायोग्लोबिन है वो बहुत ही कम होता है as compare to red fibre. इसकी वजह से यहाँ पे जो अपीयरेंस आती है वो पेल या फिर वाइटिश आती है, इसलिए इन फाइबर को बोला जाता है व्हाइट फाइबर, जहाँ पे मायोग्लोबिन जो वो बहुत ही कम होता है। अब मायोग्लोबिन कम है तो यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया के नंबर जो है वो भी क्या होते हैं, कम होते हैं। इसीलिए यहाँ पर देखिए, but the amount of sarcoplasmic reticulum is high, but यहाँ पे सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का नंबर जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। And they depend on the anaerobic process for the energy. और ये क्या होते हैं, एनएरोबिक प्रोसेस पर डिपेंड करते हैं। कौन, आपके व्हाइट मसल फाइबर, क्लियर है। और रेड मसल फाइबर जो होते हैं वो एरोबिक पर डिपेंड करते हैं।
ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं स्केलेटल सिस्टम के बारे में। जो स्केलेटल सिस्टम होता है वो बनता है बोन्स और कुछ एक कार्टिलेज से मिलकर क्या बनता है, स्केलेटल सिस्टम बनता है। अब ये जो सिस्टम होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसमें, मूवमेंट के अंदर। जो बॉडी की मूवमेंट होती है, बॉडी के पोस्चर होती है, वॉकिंग करना होता है, रनिंग करना होता है, उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है बोन्स एंड फ्यूज कार्टिलेज का, यानी स्केलेटल सिस्टम का। अब ये दो चीज़ों से मिलकर बनता है बोन एंड कार्टिलेज, और ये जो बोन एंड कार्टिलेज है ये क्या है, स्पेशल कनेक्टिव टिश्यू है। चैप्टर सेवन के अंदर हमने पढ़ा भी था। अब जो बोन्स होती है ना वो वेरी हार्ड मैट्रिक्स की बनी होती है। क्यों? क्योंकि वहां पर कैल्शियम सॉल्ट जो होते हैं वो डिपॉजिट होते हैं। वहीं अगर बात करें आपकी कार्टिलेज की तो ये स्लाइटली प्लायबल मैट्रिक्स होता है। प्लायबल का मतलब है थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर होते हैं कॉन्ड्रोटिन सॉल्ट। क्लियर है? अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो यहाँ पर ये जो स्केलेटल सिस्टम है ये बनता है 206 बोन से। कितनी बोन से? 206 बोन से और कुछ एक कार्टिलेज से मिलकर बनता है क्या, ह्यूमन के अंदर स्केलेटल सिस्टम। अब ये जो स्केलेटल सिस्टम है इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक हमने बात की है किसके बारे में, the axial skeletal system, and second हमने बात की है किसके बारे में, अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम। पहले हम बात करेंगे किसके बारे में, एक्सियल स्केलेटल सिस्टम के बारे में। जो एक्सियल स्केलेटल सिस्टम होता है इसके अंदर टोटल जो बोन आती है वो आती है 80। कितनी आती है? 80 आती है। तो अगर अपेंडिकुलर स्केलेटल सिस्टम की बात करें तो वहां पे कितनी आएगी, 126, क्योंकि इसको ऐड करोगे तो आपको कितनी मिल जाएगी, 206 मिल जाएगी। क्लियर है? अब सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, एक्सियल स्केलेटन जो होता है वो कितनी बोन से बनता है, 80 बोन से बनता है। और ये जो होता है वो distributed along the main axis. मान लीजिए ये हमारे पास है ह्यूमन, क्या है, ह्यूमन है। तो यहाँ पर ये जो मेन एक्सिस है इस टाइप में जो बोन चलती है वो कौन सी होती है, एक्सियल स्केलेटन के अंदर आती है। और जो हमारे लिम्स हो गए, जैसे हैंड हो गए, लेग्स हो गए, और इनके साथ में लगने वाले जो गिर्डल्स वगैरह हो गए वो किसके अंदर आते हैं, वो आते हैं अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर। ये चीज़ क्लियर हो गई? ओके। तो यहाँ पर देखिए जो एक्सियल स्केलेटन है वो किस किस से मिलकर बनता है, सबसे पहले स्कल से मिलकर बनता है, देन आता है आपकी वर्टिब्रल कॉलम, देन आता है आपका स्टर्नम, एंड देन आता है आपका रिब कंस्टिट्यूट। तो क्लियर है? तो ये जो स्कल होता है, स्कल के अंदर कितनी बोन्स होती है आपको ये पता होना चाहिए। तो स्कल के अंदर दो पार्ट आते हैं, एक आता है हमारा क्रेनियल पार्ट और एक आता है हमारा फेशियल पार्ट। तो जो क्रेनियल पार्ट होता है उसके अंदर होती है 8, जो फेशियल होता है उसके अंदर होती है 14। तो ये तो 14 और 8 टोटल 22 बोन्स हुई। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे आती है ईयर ओसिकल। क्या आती है? ईयर ओसिकल, मतलब ईयर के अंदर भी तो बोन होती है। तो एक ईयर के अंदर कितनी होती है? 3, तो 2 ईयर के अंदर कितनी हो गई? 6 हो गई। तो ये टोटल कितनी हो गई? 28 हो गई। एक बोन होती है हायोइड बोन, जिसको हम नेक बोन भी बोलते हैं, जो फ्रंट में जो नेक होता है, नेक का पोर्शन के जो फ्रंट साइड में एक बोन होती है उसको क्या बोलते हैं? हायोइड बोन। तो यहाँ पर टोटल हो गई हमारी एक प्लस हायोइड, तो टोटल कितनी हो गई? ये हो गई हमारी 29 बोन्स। क्लियर है? तो मैं ये बोल देता हूँ कि स्कल वाले में टोटल जो बोन आ रही है, एक बार मैं ये मान के चल रहा हूँ कितनी बोन आ रही है, 29। पर एक्चुअल में जो टोटल बोन बोलेंगे ना यहाँ पर स्कल के अंदर, वो बोलेंगे 22। ncert 22 बोन्स ही बोलती है स्कल के अंदर, तो ये याद रखना है।
मैंने एक बार आपको बताया कि स्कल की 22 हो गई, प्लस ईयर ओसिकल हो गई और प्लस हाइओइड हो गई, तो ये टोटल 29 बन गई। वर्टिब्रल कॉलम के अंदर आती है कितनी, टोटल 26। स्टर्नम हो गई 1, स्टर्नम कितनी हो गई, 1 हो गई। रिब्स के अंदर आती है टोटल 12 पेयर ऑफ रिब्स होती है, तो, तो पेयर का मतलब टू, तो ये हो गई 24। अब इसको जब आप ऐड करोगे तो ये हमें मिलेगी कितनी, 80 बोन्स मिल जाएगी। क्लियर है? तो ये कितनी बोन्स हो गई, 80 बोन्स हो गई। आप इसको ऐड करिए तो ये हो गई 26 प्लस 24 कितनी हो गई हमारी, ये हो गई 50, और 29 प्लस 1 30 प्लस 30 कितनी हो गई, 80 बोन हो गई। तो ये आपको समझ में आ गया। ओके, अब एक एक करके बात करते हैं स्कल की। स्कल में बोला गया कि टू सेट ऑफ बोन से मिलता है। कौन कौन से मिलकर बनता है, एक क्रेनियल बोन्स और एक होता है फेशियल बोन। टोटल हो गई 22 बोन। अब याद रखना है 22 बोन ही बोला है ncert ने स्कल के अंदर। अब पहले बात करते हैं क्रेनियल की। क्रेनियल में कितनी होती है, 8 इन नंबर। कितनी होती है, 8 इन नंबर। अब ये एक एक डायग्राम में बताऊंगा। और यहाँ पर ये हार्ड प्रोटेक्टिंग आउटर कवरिंग बनाता है किसके लिए, ब्रेन के लिए, जिसको बोला जाता है क्रेनियम। तो क्रेनियम बनाता है ब्रेन के लिए। अब हम एक एक करके देख लेते हैं कि वो 8 बोन कौन सी हो गई इस डायग्राम के अंदर। सबसे पहले ओसीपिटाइल कोंडाइल, ये टोटल 1 होती है। टेम्पोरल बोन ये 2 होती है। पेराइटल बोन ये भी 2 होती है। फ्रंटल बोन ये 1 होती है। स्पिनोइड बोन ये 1 होती है। एथिमोइड बोन ये भी 1 होती है। यहाँ तक आती है हमारे कौन सी बोन्स, ये आती है हमारी क्रेनियम बोन्स। अब 1 काउंट कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो टोटल ये बोन कितनी हो गई, 8 बोन हो गई। ये आपको याद रखना है। ओसीपिटल कॉन्डाइल क्या है, देखिए ओसीपिटल कॉन्डाइल क्या होता है, ये जो ओसीपिटल बोन है इसी के नीच में, इसी का जो बेस बनाता है ना, ओसीपिटल बोन का जो बेस बनाता है वो होता है ओसीपिटल कॉन्डाइल। और ये किस शेप में होता है, ये किडनी शेप में होता है। क्लियर है। इसके अलावा ये जो सर्वाइकल बोन होगी, यहाँ से वर्टिब्रल कॉलम की जो सर्वाइकल बोन आएगी उसके साथ में आर्टिकुलेट करता है, यानी यहाँ से जो हमारा ओसीपिटल कॉन्डाइल दिखाई दे रहा है यहीं से स्टार्ट होगी हमारी वर्टिब्रल कॉलम। तो यहाँ पर इसको बोलते हैं, ये कोई बोन नहीं है, इसी बोन का ये पार्ट है, तो ये आपको याद रखना है। क्लियर है। ओके, तो ये हो गई हमारी 8 बोन, मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद में यहाँ पे आगे लिखा है देखिए, the facial region is made up of 14 skeletal elements which form the front part of the skull. ये front part of the skull का बनाती है फेशियल बोन। अब फेशियल बोन कौन कौन सी थी, देखिए इथिमोइड तक, तो यहाँ से यहाँ तक तो हमारी आ गई क्रेनियम बोन। क्लियर है। अब यहाँ पे बात करते हैं लेक्रिमल। लेक्रिमल कितनी होती है, 2 होती है। लेजल कितनी होती है, 2 होती है। जाइगोमेटिक कितनी होती है, 2 होती है। मैक्सिला कितनी होती है, ये भी 2 होती है। मैंडिबल कितनी होती है, केवल 1 होती है। और ये हाइओइड बोन जो आता है ये फेशियल के अंदर नहीं आता, ये अलग से आता है, मैं पहले बता चुका हूँ। तो अब आप ये कहोगे 2 2 4 6 और ये तो 8 और ये 9 ही हुई, इसके अलावा तो 14 तो अब भी नहीं हुई, तो अभी हमें 5 बोन और चाहिए। तो इसके अलावा मैं बता दूं, एक बोन होती है वोमर बोन, एक बोन होती है कौन सी, वोमर बोन जो आती है नेजल के अंदर। दो होती है पेलेटाइन, अब याद रखना पेलेटाइन अलग है और पेराइटल अलग है। तो दो बोन होती है पेलेटाइन जो फेशियल के अंदर आती है, और दो ही होती है इंफीरियर नेजल कॉन्डाइल। तो इंफीरियर नेजल कॉन्डाइल दो हो गई, दो पेलेटाइन हो गई, एक वोमर हो गई, तो ये टोटल 5 होती है। आपको सामने अभी डायग्राम दिख रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर इसके बारे में डिटेल में बताया गया।
क्लियर है? तो ये हो गई आपकी फेशियल बोन, तो ये क्लियर हो गया, ये आपकी 14 बोन हो चुकी है। अब यहाँ पे लिखा है देखिए, a single U shaped bone called hyoid, मतलब ये इसमें नहीं आता है, किसमें, फेशियल में भी नहीं आता है, ना ही क्रेनियल में आता है। अब एक सिंगल से अलग से यू शेप्ड बोन बोला है, ये hyoid is present at the base of the buccal cavity, ये बक्कल कैविटी के नीचे होता है। It is also included in the skull, और ये भी स्कल के अंदर आती है। तो यहाँ पर टोटल 8 ये हो गई, 14 ये हो गई, ये 22 हो गई। एक सिंगल यहाँ पर हमने हायोइड बोन दिया, 22 और ये कितनी हो गई, 23 हो गई। अब इसके अलावा ईच मिडल ईयर, हर एक मिडल ईयर में कंटेन 3 टीनी बोन्स, हर एक ईयर में टोटल 3 बोन्स होती है, मेलस इनकस स्टेपस। कौन कौन सी, मेलस इनकस स्टेपस, उनको क्या बोला जाता है, ईयर ओसिकल। तो एक ईयर के अंदर 3 है तो 2 ईयर के अंदर कितनी हो गई, 6 हो गई, तो ये टोटल कितनी हो गई यहाँ पे 29 हो गई, यहाँ पे मैंने आपको बता चुका हूँ। क्लियर है। अब यहाँ पे यहाँ से ये जो जो चीज़ लिखी हुई है ईयर ओसिकल के बारे में, यहाँ से A I P M T 2009 में और A I P M T 2011 में क्वेश्चन आ चुका है, याद रखना। अब जो स्कल रीजन है articulate with the superior region, मैंने आपको बताया था कि जो स्कल रीजन में यहाँ पे जो वर्टिब्रल कॉलम होती है, वर्टिब्रल कॉलम जो होती है वो आर्टिकुलेट करती है with the help of two occipital condyle. किसके साथ में, ओसीपिटाइल कॉन्डाइल। इसीलिए जो ह्यूमन का ब्रेन को क्या बोलते हैं, डाइकोंडाइलिक स्कल भी बोला जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ओसीपिटाइल कॉन्डाइल है वो कितने हैं, टोटल 2 होते हैं, और इसके साथ में वर्टिब्रल कॉलम जो होती है वो आर्टिकुलेट करती है। क्लियर है, ओके। अब यहाँ पर हमारे सामने दिए हुए आपके क्या, वर्टिब्रल कॉलम। नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्टिब्रल कॉलम, ये भी अभी तक एक्सियल स्केलेटन के अंदर ही पार्ट आता है। वर्टिब्रल कॉलम जो होती है वो 26 सीरियली अरेंज यूनिट से बनती है, जिसको बोलते हैं वर्टिब्रा। तो ये वर्टिब्रा से जो होती है वो वर्टिब्रल कॉलम बनती है, और ये कहाँ पे प्लेस होती है, डोर्सली प्लेस्ड होती है। ये कहाँ से स्टार्ट होती है, इस extend from the base of the skull, जो स्कल का बेस है, जो कॉन्डाइल है ओसीपिटल कॉन्डाइल, वहां से स्टार्ट होती है। और जो आपका मेन फ्रेमवर्क होता है ट्रंक का, जो बीच का जो पोर्शन होता है आपका थोरेसिक और जो आपका एब्डोमिनल पार्ट होता है, उसका फ्रेमवर्क बनाती है। Each vertebra has a central hollow portion, जिसको न्यूरल कैनाल भी बोलते हैं। यहाँ पर जो वर्टिब्रा होती है इसके बीच में होलो पोर्शन होता है, खाली जगह होती है, जहाँ से आपकी न्यूरल कैनाल बोलते हैं। उसके अंदर से क्या होता है, आपका स्पाइनल कॉर्ड जो होता है वो पास आउट होता है। आपको पता है सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम में दो पार्ट होते हैं, एक होता है आपका ब्रेन, ब्रेन जो होता है वो स्कल के अंदर जो होता है वो क्या होता है, क्रेनियम के अंदर आपका कवर होता है। नेक्स्ट पार्ट होता है स्पाइनल कॉर्ड। और स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है, या जो आपके स्पाइनल कॉर्ड जो होता है वो वर्टिब्रल कॉलम के अंदर से जाता है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई, ओके। अब यहाँ पे जो सबसे पहली जो वर्टिब्रल कॉलम आती है, जो फर्स्ट वर्टिब्रा आती है, उसको बोलते हैं एटलस, और ये डायरेक्टली आर्टिकुलेट करती है विद द ओसीपिटाइल कॉन्डाइल। मैंने आपको बता दिया था, इसीलिए इसको डाइकोंडाइलिक स्कल बोला था। और मैंने बोला था कि जो आपकी ओसीपिटाइल कॉन्डाइल है वहां से डायरेक्ट आर्टिकुलेट करेगी आपकी वर्टिब्रल कॉलम। अब इसको डिवाइड किया गया है सर्वाइकल वर्टिब्रा। ये सर्वाइकल होती है टोटल 7, थोरेसिक होती है आपकी 12, लंबर होती है 5, फिर एक सेक्रम और एक कोकिक्स। तो 12, ट्वेल्व और आपकी ये वापस ट्वेल्व, ट्वेल्व और ट्वेल्व कितनी हो गई ट्वेंटी फोर, एक सेक्रम और एक कोकिस, टोटल कितनी हो गई ट्वेंटी सिक्स हो गई। क्लियर हो गया, ये यहाँ पे बताया गया है। देखिए लिखा हुआ है the vertebra column is differentiate into cervical seven, thoracic twelve, lumbar five और सेक्रल जो वन फ्यूज्ड होके। क्यों? क्योंकि आपको पहले ही बता दूं, जो एक चाइल्ड होता है ना, जो स्टार्टिंग में जब किसी चिल्ड्रन का बर्थ होता है, किसी चाइल्ड जब स्टार्टिंग में बर्थ होता है, उस टाइम पे टोटल थ्री हंड्रेड बोन होती है। कितनी बोन होती है? थ्री हंड्रेड। पर एडल्ट में कितनी रह जाती है? टू जीरो सिक्स रह जाती है, क्योंकि बहुत सारी बोन्स क्या हो जाती है आपकी फ्यूज हो जाती है। तो इसीलिए यहाँ पर लास्ट में कितनी रह जाती है? टू जीरो सिक्स रह जाती है। तो इसीलिए इन्होंने बोला है कि जो सेक्रल है वो फ्यूज्ड है, मतलब कुछ एक बोन से मिलकर एक बोन बनी है। और कोकिजियल जो है वो भी एक आपकी, ये जिसको कोकिक्स बोला है, कोकिजियल भी बोल सकते हैं, ये भी आपकी फ्यूज्ड है। क्लियर हो गया? ओके, तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको क्लियर होगी। टोटल ट्वेंटी सिक्स कैसे होती है। आगे देखिए, जो ये सर्वाइकल बोन होती है, जो सर्वाइकल वर्टिब्रा होती है, जो सेवन होती है, वो लगभग सभी मैमल्स में भी सेवन ही होती है, इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स में भी कितनी होती है, सेवन होती है। वर्टिब्रल कॉलम किसको प्रोटेक्ट करता है? स्पाइनल कॉर्ड को, आपको समझ में आ चुका होगा। इसके अलावा जो हेड होता है उसको सपोर्ट करता है और यहाँ पे बहुत सारे अटैचमेंट पॉइंट प्रोवाइड करता है, जहाँ पे आपकी रिब्स जो होती है उसकी मसल्स वगैरह जो होती है वो अटैच होती है, रिब्स खुद भी वहाँ पे अटैच होती है। इसके अलावा एक स्टर्नम होता है, क्या होता है? स्टर्नम होता है, जो मैंने आपको बताया था एक सिंगल बोन होती है। ये कैसी है? फ्लैट बोन है, और किस साइड है? ये mid ventral mid line of the thoracic में प्रेजेंट होती है। यहाँ से आपका neet 2021 में क्वेश्चन आ चुका है स्टर्नम से, तो याद रखना। ओके, अब यहाँ पर हमारे किस किस के बारे में बात कर चुके हैं हम? ये स्टर्नम के बारे में बात कर चुके हैं, वर्टिब्रल कॉलम के बारे में बात कर चुके हैं। अब हम बातें हैं रिब्स पे। अब किस में आते हैं? रिब्स में। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है रिब्स वाला पोर्शन, ये पूरा पैराग्राफ आप ये कह सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपका क्यों? क्योंकि 2007 में, फिर उसके बाद में 2010 में, फिर 2017 में, 2019 में और फिर neet 2020 में भी यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। तो इतना ज़्यादा क्वेश्चन आता है तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डायग्राम आपके सामने दिया है। There are twelve pair of rib. twelve pair का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर देखिए ये हो गया आपका स्टर्नम, यहाँ पे ये स्टर्नम दिखाया गया जो वेंट्रल साइड में पोर्शन होता है, पीछे के साइड में आपको वर्टिब्रल कॉलम दिखाई दे रही होगी। ये ट्वेल्व पेयर है। यहाँ पर देखिए ट्रू रिब्स वन टू थ्री फोर करके ट्वेल्व है, तो मतलब यहाँ पर इस साइड भी आपके राइट साइड भी ट्वेल्व है, यहाँ पर भी आप देखोगे ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व ट्वेल्व कितनी हो गई टोटल ट्वेंटी फोर हो गई। बट पेयर में क्या बोलेंगे, ट्वेंटी ट्वेल्व पेयर बोलेंगे। क्यों? क्योंकि बिल्कुल सेम होती है, जो राइट साइड है वही लेफ्ट साइड है, इसलिए इसको पेयर बोल देते हैं। क्लियर है? ओके, तो यहाँ पर इन्होंने यही बताया है। अब ये देखिए ईच रिब, हर एक रिब जो होती है वो कैसी होती है, फ्लैट बोन होती है। कैसी होती है? Each rib is a thin flat bone connected dorsally, पीछे की साइड में वर्टिब्रल कॉलम से अटैच होती है, वेंट्रली टू द स्टर्नम. और हर एक रिब जो होती है वो पीछे की साइड, ऐसा नहीं होता, अभी आप आपको समझ में आ जाएगा। तो हर एक बोन जो होती है वो पीछे वर्टिब्रल कॉलम से जरूर अटैच होती है, बट आगे जो होता है वो स्टर्नम से सभी की सभी बोन अटैच नहीं होती है, ये भी आपको याद रखना है। क्लियर है? अब यहाँ पे आगे क्या लिखा हुआ देखिए, It has two articulation surface on it dorsal and and hence called, इसको क्या बोलते हैं, बाइसिफेलिक बोन भी बोलते हैं। यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं, बाइसिफेलिक बोन भी बोलते हैं। अब देखिए first seven pair of rib को बोला जाता है ट्रू रिब्स। क्लियर है? क्यों? क्योंकि ये जो होती है वो पीछे तो वर्टिब्रा से जो कनेक्ट होती होती है, वैसे तो ट्वेल्व की ट्वेल्व जो होती है वो आपकी वर्टिब्रा से कनेक्ट रहेगी, बट इसमें से जो टोटल सेवन पेयर होती है, कितनी सेवन पेयर जो होती है वो केवल और केवल वेंट्रल में स्टर्नम से अटैच होती है directly with the help of hyaline cartilage. ये जो व्हाइट में दिखाई दे रहा है, ये व्हाइट में पोर्शन जो दिखाई दे रहा है, ये एक्चुअल में क्या है, हाइलिन कार्टिलेज है। तो यहाँ पे इसकी मदद से ये डायरेक्ट स्टर्नम से अटैच होती है। कौन सी, पहली सेवन पेयर। और ये जो पहली सेवन पेयर है तो इसको क्या बोला जाता है, वर्टिब्रो। क्या बोला जाता है, वर्टिब्रो। वर्टिब्रो मतलब जो वर्टिब्रल कॉलम के साथ में अटैच है। इसके अलावा पूरा नाम होता है स्टर्नल। क्या बोलते हैं इसको, स्टर्नल। क्यों? क्योंकि आगे ये स्टर्नम से अटैच होती है। तो इसको जो फर्स्ट सेवन पेयर होती है इसको वर्टिब्रो स्टर्नल भी बोला जाता है और इसको ट्रू रिब्स भी बोला जाता है। क्लियर हो गया? कौन कौन सी, फर्स्ट सेवन पेयर को। अब जो आपकी एट्थ, नाइन्थ और टेंथ पेयर ऑफ रिब्स होती है वो do not articulate directly with the sternum. ये स्टर्नम से एट्थ, नाइन्थ और टेंथ जो है वो क्या है, आपके स्टर्नम से अटैच नहीं है। ये किसके साथ अटैच है, but join the seventh rib with the help of hyaline cartilage. ये जो सेवन्थ वाला है इसके साथ में अटैच है। ये देखिए यहाँ से ये जो सेवन्थ आ रहा है इसके साथ में एट्थ आ गया, नाइन्थ आ गया, टेंथ आ गया। तो एट्थ, नाइन्थ, टेंथ जो होती है वो सेवन्थ के साथ में अटैच होती है, इसलिए इसको फॉल्स रिब भी बोला जाता है। और इसको एक और क्या बोला जाता है, देखिए these are called vertebrochondral ribs. क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली जो हमारा ये वाला पोर्शन है कार्टिलेज वाला, तो वहां पे उसके साथ में अटैच हो रही है, आपके स्टर्नम के साथ में अटैच नहीं हो रही है, इसके लिए इसको फॉल्स रिब भी बोला जाता है, वर्टिब्रोकॉन्ड्रल भी बोला जाता है। वर्टिब्रो स्टर्नल किसको बोला जाता है, जो स्टर्नम से अटैच होती है। वर्टिब्रोकॉन्ड्रल किसको बोला जाता है, जो आपकी सेवन्थ के साथ में अटैच होती है। और लास्ट टू पेयर जो होती है, इलेवंथ और ट्वेल्थ जो होती है, वो नॉट कनेक्टेड वेंट्रली देयरफॉर। ये जो इलेवंथ और ट्वेल्थ है ये आगे की तरफ कनेक्ट ही नहीं है, ये डायरेक्टली फ्री है, किसी के साथ कनेक्ट नहीं है, पीछे केवल वर्टिब्रल कॉलम से कनेक्ट है, इसलिए इनको फ्लोटिंग रिब्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है इनको, फ्लोटिंग रिब्स भी बोला जाता है। क्लियर हो गया? यहाँ पर आपको ये समझ में आ गया, ये पूरा क्या बनाते हैं, रिब केज बनाते हैं। यानी जो आपका वर्टिब्रल कॉलम है, ये जो आपकी रिब्स वगैरह, स्टर्नम वगैरह क्या मिलकर क्या बनाते हैं, रिब केज बनाते हैं। ओके, अब हम बात करते हैं अपेंडिकुलर स्केलेटन के अंदर। तो वहां पर जो है एक्सियल में टोटल 80 थी, यहाँ पर कितनी होगी, 126 बोन होगी। अब इन्होंने बोल दिया each limb is made up of 30 bone, यानी हर एक लिम्ब, यानी लिम्ब किसको बोलते हैं, हैंड या फिर लेग्स को क्या बोलते हैं, लिम्ब बोलते हैं। तो हर एक लिम्ब में कितनी है, 30 है। तो हमारे पास टोटल कितनी है, टू हैंड टू लेग्स, यानी 4 है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, थर्टी इंटू फोर यानी 120 बोन, तो यही हो गई हमारी। अब रह गई 6 बोन। सिक्स बोन क्या होगी, सिक्स बोन होगी जो गिर्डल्स है हमारे पास, पेक्टोरल गिर्डल्स और पेल्विक गिर्डल्स को मिलकर बनेगी सिक्स बोन, वो मैं आगे बता दूंगा। क्लियर है? ओके, सबसे पहले बात करते हैं दी बोन ऑफ हैंड के बारे में। जो हैंड हमारा फोर लिम्स होता है और जो लेग होता है उसको हाइंड लिम्ब बोलते हैं। तो फोर लिम्ब में कौन सी होती है, एक होती है ह्यूमरस, क्या होती है, एक होती है ह्यूमरस, एक होती है रेडियस और एक होती है अल्ना। कितनी होती है, एक होती है अल्ना। क्लियर हो गया?
तो ये होगी हमारी 3, 1 ह्यूमरस, 1 रेडियस, 1 अल्ना, क्लियर है। फिर होती है हमारी कार्पल, कार्पल जिसको रिस्ट बोन बोलते हैं, ये होगी कार्पल, ये कितनी होती है 18 नंबर, ये हो गई हमारे पास 8, ये 1, ये 1, ये 1, क्लियर है। उसके बाद में मेटाकार्पल, मेटाकार्पल पाल्म बोन जिसको बोलते हैं, ये हमारी होगी मेटाकार्पल जिसको क्या होती है पाम, ये कितनी होगी हमारे पास 5 बोन। उसके बाद में आते हैं फेलेंजिस, जो हमारी फिंगर्स के अंदर होती है फेलेंजिस, और ये कितनी होती है हमारे पास टोटल 14 होती है, क्लियर है। तो ये 14 हो गई, ये 5 हो गई 19, 19 और ये 27, ये कितनी हो गई 27। फिर ये हो गई एक ह्यूमरस 28, ये 29 और ये हो गई 30, तो टोटल हो गई 30 बोन्स, क्लियर है। अब हम बात करते हैं लेग के बारे में। लेग होती है स्टार्ट हमारी फीमर से, जहाँ पे थाई बोन बोलते हैं जो लॉन्गेस्ट बोन है। अगर हमारे से पूछ लिया कि लॉन्गेस्ट बोन कौन सी है तो वो होती है थाई की। सबसे स्मॉलेस्ट बोन कौन सी होती है, स्टेपस होती है, जो हमारे मिडल ईयर के अंदर होती है वो, क्लियर है। एक हो गई फीमर, एक हो गई टीबिया, एक हो गई फिबुला, ये हो गई वापिस से 3, जैसे यहाँ पे ह्यूमरस रेडियस चलना है वैसे वहां पर है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास रिस्ट बोन 8 थी, उसकी जगह यहाँ पर टार्सल हमारे पास 7 हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर 7 जो होती है वो हमारे पास क्या हो गई, एंकल बोन जिसको बोलते हैं टार्सल, वो 7 हो गई, एक फिबुला, एक टीबिया, एक फीमर, यानी 10 हो गई। उसके बाद मेटा टार्सल वही सेम हो हमारे पास कितनी हो गई, 5 हो गई, तो 10 और 5 15 हो गई। एंड फेलेंजिस जो होती है वो 14 हो गई, जैसे फिंगर्स होती है सेम वैसे ही, तो ये हो गई टोटल 29 बोन हो गई। Are the bones of the leg that is hind limb. अब रह गई एक बोन हो रही है तो 29 हुई, तो एक cup shaped bone called patella cover the knee ventrally. तो वेंट्रली यानी जो होता है वो भी होता है जिसको पटेला बोलते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास जो है एक बोन होती है जिसको बोलते हैं क्या, पटेला। ये क्या करती है, जो नी को वेंट्रली साइड में जो वो कवर करती है, जिसको नी कैप भी बोलते हैं। अब यहाँ पे डायग्राम में देख लेते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर ये हो गई हमारी फीमर 1, ये हो गई टीबिया, ये हो गई फीमर, जैसे ह्यूमरस रेडियस चलना था वैसे। ये टार्सल हमारे पास 8 की जगह 7 थे, ये मेटा टार्सल 5 थे और ये फेलेंजीज हमारे पास 14 थे, बट ये एक पेटेला यहाँ पे एक्स्ट्रा आ गई, यानी वहाँ पे हमारे पास 4 हो गई अगर यहाँ पे 8 की जगह 7 हुई थे, बाकी सब सेम हो गई, ये हो गई हमारी 30। तो 30 30 30 करके हमारे पास 120 बोन हो गई होगी। अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि टोटल 120 बोन्स हमारे पास कहाँ से आई, क्लियर हो गया, ओके। अब हम बात करते हैं गिर्डल्स के बारे में। तो गिर्डल्स होते हैं दो हमारे पास, एक होता है पेक्टोरल गिर्डल, एक होता है पेल्विक गिर्डल। जो पेक्टोरल होता है वो जो हमारे अपर वाले लिम्स है, ओके, जो हमारे फोर लिम्स है वहां पे जो गिर्डल्स होते हैं उसको बोलते हैं पेक्टोरल गिर्डल, ओके। और ये क्या होते हैं, bones help in the articulation of the upper and lower limb. जो अपर और लोअर लिम्ब है इसको आर्टिकुलेट करते हैं with the axial skeleton. Axial skeleton के साथ में अटैच किसको करते हैं, जो हमारे पास लिम्ब की बोन है उसको आर्टिकुलेट करने में मदद करते हैं ये गिर्डल्स, क्लियर है। अब देखिए each girdle is mode made up of two halves, यानी हर एक गिर्डल हाफ पोर्शन से बनता है, मतलब right side left side, half right side होगा हाफ लेफ्ट साइड होगा, इस तरह से। अब सबसे पहले पेक्टोरल गिर्डल की बात करें तो पेक्टोरल गिर्डल की अगर हाफ पोर्शन की बात करें तो यहाँ पर consist of clavicle and scapula. अब ध्यान से देखना, हमारे पास कितनी बोन की कमी रहती थी, 6 बोन की कमी रहती थी। क्यों? क्योंकि एक में 30 थी तो टोटल 120 तो हम कर चुके थे। अब एक साइड में क्लेविकल हो गई 1, एक स्केपुला हो गई 1, तो ये तो हाफ में हुई ना। अब इसको डबल कर दीजिए, 1 1 1 और 1, ये 2 हमारे right side, 2 left side, तो टोटल कितनी हो गई, 4 हो गई। कितनी हो गई, 4 हो गई। तो ये टोटल 120 ये हो गई, पेक्टोरल ग्रिडल में 4 हो गई, ये हो गई 124। अब भी 2 बोन रहती है तो पेल्विक ग्रिडल के अंदर ये होती है कोक्सल बोन, ये एक साइड में कोक्सल होती है, एक लेफ्ट साइड एक राइट साइड, तो, तो कोक्सल बोन भी कितनी हो गई, 2, तो टोटल कितनी हो गई, 126 हो गई। अब आप कहोगे यहाँ पर ये इलियम इस्कियम प्यूबिस क्या होता है, ये मिलकर ही बनाते हैं, फ्यूज होके क्या कोक्सल बोन बनाते हैं। ये फ्यूज क्यों हो जाते हैं, आपको बताया था चाइल्ड में 300 बोन्स होती है और एडल्ट में 206 रहती है, उस टाइप से। क्लियर है। अब जो मैं ये आपको बताने वाला हूँ नेक्स्ट, जो यहाँ से लेकर हमारा आगे तक जो पोर्शन चलेगा गिर्डल्स के बारे में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि AIPMT 2005 में, देन 2010 में, देन 2011 में, देन उसके बाद में हमारे पास आया 2015 neet के अंदर, देन neet 2020 में, देन neet 2021 में। तो इतनी बार ये आ चुका क्वेश्चन है यहाँ से, तो इसको पोर्शन को बहुत अच्छे से समझना है। क्लियर है, आपको समझ में आ चुका होगा। जो पेक्टोरल ग्रिडल होता है वहाँ पे क्लेविकल और स्केपुला होता है। पहले बात करते हैं स्केपुला की। स्केपुला एक लार्ज ट्रायंगुलर फ्लैट बोन होता है और ये कहाँ पे होता है, dorsal part of the thoracic, जो हमारा थोरेसिक होता है उसके डोर्सल यानी पीछे की साइड में होता है। और कहाँ पे होता है, between the second and the seventh rib. जो रिब हमने बताई थी टोटल कितनी थी, 12 पेयर रिब थी, तो उसमें जो सेकेंड से लेके सेवन्थ पेयर रिब्स के बीच में हमें क्या मिलता है, स्केपुला मिलता है। ट्रायंगुलर फ्लैट बोन होता है डोर्सल साइड के अंदर। क्लियर है। अगर लिखा था dorsal flat triangular body of scapula has a slightly elevated ridge called the spine which project as a flat expanded process called the acromion. अब ये बहुत बार पूछा गया कि एक्रोमियन किसके साथ में रहता है, तो एक्रोमियन आपके स्केपुला के साथ में रहता है। अब ध्यान से देखिए, मैं बताता हूँ। ये हो गया स्केपुला, ये पीछे की साइड में ऐसे ट्रायंगुलर शेप में आपको दिखाई दे रहा होगा, पीछे डोर्सल साइड। आप भी अपने अगर हाथ लेके जाओगे पीछे की साइड में तो आपको भी पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ पर क्या है, आपका स्केपुला है ट्रायंगुलर। तो ये इस पोर्शन की बात कर रहा है, यहाँ पर जहाँ पर आपका ये आपका ह्यूमरस आता है और ये क्लेविकल यहाँ पे अटैच होता है, तो यहाँ पे जो पोर्शन होता है ना एलिवेटेड थोड़ा सा ट्रायंगुलर शेप में, इसको क्या बोलते हैं, स्पाइन, या फिर इसको यहाँ पे क्या होता है, ये एक्रोमियन होता है। क्या होता है, एक्रोमियन होता है। इसकी बात ये कर रहा है कि ये जो रिज बना रहा है एलिवेटेड रिज, ये जो फ्लैट साइड में, इसको बोलते हैं एक्रोमियन। अब आपको समझ में भी आएगा। देखिए the clavicle articulate with this, clavicle जिसको हम कॉलर बोन भी बोलते हैं, ये रहा यहाँ पर। तो ये क्लेविकल ऐसे आके यहाँ पे आर्टिकुलेट करता है, यहाँ वाला पोर्शन जो है जो स्केपुला के साथ में, इसको एक्रोमियन बोलते हैं। क्लियर हो गया।
आगे लिखा हुआ है देखिए, अब ये जो एक्रोमियन इसके साथ में क्लेविकल आ गया, देखिए बिलो द एक्रोमियन, एक्रोमियन से थोड़ा सा नीचे इज ए डिप्रेशन, थोड़ा सा एक डिप्रेशन यानी थोड़ा सा एक अंदर की साइड का एक पोर्शन होता है जिसको बोलते हैं ग्लिनोइड केविटी। अब ये ग्लिनोइड केविटी भी बहुत बार आ चुकी है आपके neet के अंदर, तो ये भी याद रखना है, ये जो होती है ग्लिनोइड केविटी होती है। अब ये ग्लिनोइड केविटी के साथ में क्या आर्टिकुलेट करता है, with the head of the humerus. जो ह्यूमरस है वो आर्टिकुलेट करता है और क्या बनाता है, शोल्डर जॉइंट बनाता है। तो शोल्डर जॉइंट कहाँ पे होता है, ग्लिनोइड कैविटी, जहां पर आपकी जो है वो स्केपुला, क्लेविकल और ह्यूमरस तीनों मिलकर बनाते हैं। तो यहाँ पर आपके तीनों मिल रहे हैं, क्लेविकल, स्केपुला और ह्यूमरस तीनों यहाँ पे मिल रहे हैं, तो शोल्डर जॉइंट यहाँ पे बनता है, ग्लिनोइड कैविटी यहाँ पर होती है। क्लियर हो गया होगा आई होप आपको यहाँ पर। अब यहाँ पर देखिए जो ये क्लेविकल होती है ना, ये लॉन्ग सिलेंडर बोन होती है with two curvature. Two curvature अगर इस, इसको आप ऊपर से देखोगे तो ये कुछ ऐसी होगी। अगर आप इस कॉलर बोन, जिसको कॉलर बोन भी बोलते हैं, बिल्कुल अपर वाली बोन, अगर इसका आप हाथ लगाओगे तो आपको दिखाई देगा कि ये आगे से यहाँ से जैसे हमारा स्टर्नम स्टार्ट होता है, ये हमारा क्या हो गया स्टर्नम, तो यहाँ से स्टार्ट होता है। देखो यहाँ से आगे फिर थोड़ा सा हाथ लेते जाओगे तो आपको पता चलेगा ये पीछे हो रही है बहुत ज़्यादा, जैसे ही शोल्डर के पास में लाओगे और फिर देखोगे वापस आगे आ रही है। तो इस टाइप से टू कर्वेचर बनाती है, वन वाला ये टू वाला, इस टाइप से। और इसको क्या बोला जाता है, कॉलर बोन भी बोला जाता है। किसको, क्लेविकल को। ये चीज़ क्लियर होगी, ओके। अब हम बात करते हैं पेल्विक ग्रिडल में। यहाँ पे टू कोक्सल बोन होती है, तो मैंने बता दिया ये टू कोक्सल बोन होगी और वो हमारी फोर हो गई, ये होगी टू सिक्स और वन ट्वेंटी हमारी होगी लिम्ब में, तो वन ट्वेंटी सिक्स बोन हो चुकी है। अब कोक्सल बोन किससे मिलकर बनता है, with the free of ilium, ischium और प्यूबिस, ये तीनों मिलकर किसको बनाते हैं, कोक्सल बोन को बनाते हैं। अब ये कहोगे सैक्रम क्या है, अभी पढ़ के आए थे आपके वर्टिब्रल कॉलम के अंदर सैक्रम और आपका कोकिक्स, तो ये वो वाला सैक्रम है, क्लियर है, ओके। आगे लिखा है at the point of the fusion of the above bone is a cavity called acetabulum. देखिए ध्यान से, ग्लिनोइड कैविटी कहाँ पे थी, पेक्टोरल ग्रेडल में थी। एसिटेबुलम जो कैविटी है यहाँ पर, ये देखिए ध्यान से, ये हमारे इलियम, ये यहाँ पे इस्कियम, यहाँ पे प्यूबिस, यहाँ पे तीनों मिल रही है। तो ये जो कैविटी बना रही है वो कौन सी कैविटी है, एसिटेबुलम। और यहाँ पर जहाँ पर थाई बोन, ये हमारी फीमर बोन है, ये आर्टिकुलेट कर रही है यहाँ पर, तो इस टाइप से। अब आगे लिखा है the two half of the pelvic girdle meet ventrally to form a pubic symphysis. ये जो आपके कोक्सल बोन होती है, ये दोनों अगर यहाँ पे मिलती हैं तो यहाँ पर होती है कुछ कार्टिलेज, क्लियर है। और ये कार्टिलेज कौन सी है, फाइब्रस कार्टिलेज है। हाइलिन कार्टिलेज कहाँ थी, रिब्स पे थी। यहाँ पे कौन सी है आपकी फाइब्रस कार्टिलेज होती है, जहाँ पे आपके जो दोनों कोक्सल बोन होते हैं जो ये मीट करते हैं और ये बनाते हैं प्यूबिक सिम्फाइसिस। क्या बनाते हैं, प्यूबिक सिम्फाइसिस बनाते हैं, क्लियर है। अब हम बात करते हैं जॉइंट्स के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर में अगर कुछ है वो जॉइंट्स है और हमारे डिसऑर्डर है। हर साल क्वेश्चन लगभग आ रहा है।
जॉइंट्स क्या होते हैं? ये ऑल टाइप ऑफ मूवमेंट होती है जहां पर आपके जॉइंट्स इन्वॉल्व होते हैं। क्लियर है? जो भी लोकोमोटरी मूवमेंट होती है आप ये नहीं कह सकते कि वो बिना आपके जॉइंट के हो जाएगी, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो जॉइंट्स होते क्या हैं? जॉइंट्स होते हैं वो पॉइंट जहां पर बोन्स जो होती है या फिर बोन्स और कार्टिलेज जो होती है वो कॉन्टैक्ट होती है। या तो दो बोन्स कॉन्टैक्ट हो रही है या फिर बोन और कार्टिलेज कॉन्टैक्ट हो रही है, उसको बोलते हैं क्या? जॉइंट बोलते हैं। क्लियर है? जब भी कोई मसल्स जो फोर्स जनरेट करती है मूवमेंट करवाने के लिए, तो वहां पर वो किसके थ्रू होती है मूवमेंट? हमेशा जॉइंट के थ्रू होती है। जहाँ पे जॉइंट जो होता है एक्ट एज फलक्रम। फलक्रम होता है वो पॉइंट जहां पर जो है वो आपकी मूवमेंट होगी। क्लियर है? तो यहाँ पर वो चीज़ें प्रोवाइड करता है कौन? आपके जॉइंट्स। अब जो आपके जॉइंट्स होती हैं यहाँ पे मूवेबिलिटी जो होती है वो अलग-अलग हो सकती है, डिपेंड करती है कि वहाँ पर वो जॉइंट्स है वो कैसे हैं। तो हमने जो जॉइंट्स है उनको क्लासीफाई किया है थ्री मेजर कैटेगरी में। कौन कौन सा? पहला है फाइब्रस जॉइंट, सेकंड है कार्टिलेजिनस जॉइंट एंड थर्ड है साइनोवियल जॉइंट। अब आप पूछोगे इन ये जो हमारे जॉइंट है ये वाला पैराग्राफ पढ़ने वाले हैं, इससे कितनी बार neet में क्वेश्चन आ चुका है? तो आपको बता दूं A I P M T 2009 कहोगे बस, मैं कह दूं, फिर कह दूं neet 2013 कहोगे बस, फिर कह दूं 14, फिर कह दूं 15, फिर कह दूं 17, फिर कह दूं 19, फिर कह दूं 20, 21, इतनी बार क्वेश्चन आ चुका है, यानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तीनों के तीनों जॉइंट्स। क्लियर है? सबसे पहले बात करते हैं फाइब्रस। फाइब्रस जॉइंट में एक इंपॉर्टेंट याद रखना, कोई भी मूवमेंट अलाउ नहीं करते, यहाँ पे कोई मूवमेंट होगी नहीं, ये ऐसे जॉइंट है जहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं होगी। तो अभी आप कहोगे कि वो पॉइंट, तो हमने जॉइंट की डेफिनेशन ये दी थी कि वो पॉइंट जहाँ पे बोन टू बोन या फिर बोन और कार्टिलेज जो है वो कॉन्टेक्ट करते हैं। हर एक जॉइंट का मतलब ये नहीं है कि वहां पे मूवमेंट करवाई जाएगी। तो फाइब्रस में कोई मूवमेंट नहीं होती। ये हमें कहाँ पे देखने को मिलती है? ये फ्लैट स्कल बोन जो होती है वो एंड टू एंड फ्यूज होती है with the help of dense fibrous connective tissue. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी ये जो होते हैं यहाँ पर जो जॉइंट होते हैं यहाँ पे ये फ्लैट स्कल बोन के अंदर देखने को मिलते हैं, एंड टू एंड रहते हैं और किसके द्वारा कॉन्टैक्ट होते हैं? डेंस फाइब्रस टिश्यू के द्वारा कॉन्टैक्ट होते हैं to form the structure, to form a cranium. और ये कहाँ पे मिलती है? क्रेनियम के अंदर, जो हमने एट बोन पढ़ के आए थे जो ब्रेन को कवर करती है, वहाँ पे फाइब्रस जॉइंट होती है, वहाँ पे कोई मूवमेंट नहीं होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्टिलेजिनस। यहाँ पे जो बोन्स इन्वॉल्व होती है वो joint together with the help of cartilage, इसीलिए इसका नाम भी लिख दिया कार्टिलेजिनस जॉइंट, यानी दो बोन के बीच में कार्टिलेज का एक होगा पॉइंट और वहां से दो बोन ज्वाइन करेगी। The joint between the adjacent vertebra, जो वर्टिब्रल कॉलम है जहाँ पे टोटल 26 बने, वहां पर जो वर्टिब्रल कॉलम के बीच में जो ये वर्टिब्रा है वहां पे जो जॉइंट है वहां पे वो कौन सा जॉइंट है? कार्टिलेजिनस जॉइंट है। तो क्या यहाँ पे मूवमेंट होती है? Yes, it permit limited movement. यहाँ पे मूवमेंट होती है बट बहुत ही लिमिटेड होती है। आपको ये पता है कि आप अपनी वर्टिब्रा की मूवमेंट करा सकते हो बट एक लिमिटेड पॉइंट के अंदर।
क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं साइनोवियल जॉइंट। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यही है क्योंकि 2013, 14, 9, 2019 में यहीं से क्वेश्चन आए हैं। ओके, तो अब बात करते हैं साइनोवियल जॉइंट क्या होता है। एक्चुअल में यहाँ पे जो फ्लूइड फील्ड साइनोवियल कैविटी होती है, मतलब ऐसी कैविटी जहाँ पे कुछ फ्लूइड जो होता है वो फील्ड होता है बिटवीन द आर्टिकुलेट सरफेस, जो दो बोन आ रही है उनका जो सरफेस है वहाँ पे कुछ फ्लूइड होगा, और इस अरेंजमेंट की वजह से कंसिडरेबल मूवमेंट होती है। मतलब आप ऐसे मूवमेंट जो आपको दिखाई दे जाए, जैसे आपके हैंड की मूवमेंट, आपके पैरों की मूवमेंट वहां पर। अब ये इस जॉइंट को, जो ये साइनोवियल जॉइंट है, इसको अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया गया। The joint help in the locomotion many other movement. इनको अलग अलग डिवाइड किया गया। पहला बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, इस जॉइंट को बोला जाता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। ये कहाँ पे मिलेगा? ह्यूमरस एंड पेक्टोरल गिर्डल के बीच में, जहाँ पे अभी अभी हम पढ़ के आए थे पेक्टोरल गिर्डल आपका स्केपुला, आपका क्लेविकल और आपका ह्यूमरस जहाँ पे मिल रहा था जो ग्लिनोइड कैविटी के पास में, वहाँ पे जो जॉइंट बनता है वो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट बनता है। नेक्स्ट हिंज जॉइंट की बात करते हैं। हिंज जॉइंट मिलता है जो केवल एक डायरेक्शन में मूवमेंट करवाता है, जैसे नी, आपका नी एक ही डायरेक्शन में up down up down up down movement करवा सकता है। इसी टाइप में आपका जो ह्यूमरस के बीच में और अल्ना के बीच में जो जॉइंट होता है, जो हैंड के ह्यूमरस और अल्ना के बीच में जॉइंट होता है, वो भी सेम नी जॉइंट होता है, हिंज जॉइंट होता है। नेक्स्ट पाइवोइड जॉइंट, ये कहाँ पे होता है? Between the atlas and axis. Atlas और एक्सिस कहाँ पे? जहाँ पे नेक की मूवमेंट हो रही है आपकी, वो वाली। ग्लाइडिंग जॉइंट कहाँ पे होता है? बिटवीन द कार्पल्स, जो कार्पल्स होते हैं वहां पे ग्लाइडिंग जॉइंट होता है। सैडल जॉइंट कहाँ पे होता है? Between the carpal and metacarpal of the thumb. जो मेटाकार्पल ऑफ थंब है और जो कार्पल है उसके बीच में जो जॉइंट होता है वो होता है सैडल जॉइंट। ये कुछ एग्जांपल है साइनोवियल के। अब हम बात करते हैं डिसऑर्डर ऑफ द मस्कुलर। अब आप ये कहोगे ये कितने के इंपॉर्टेंट है, हर एक इंपॉर्टेंट हो सकता है, वो आपको पता चल जाएगा। बता देता हूँ कितनी बार क्वेश्चन आ चुका है। 2012 में, 2013 में, उसके बाद में 2016 में, फिर 2019 में, फिर 2020 में और फिर 2021 में, इतनी बार यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। तो आप कहोगे 19 में 20 और 2021 मतलब 3 ईयर कंटिन्यू क्वेश्चन आ रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। सबसे पहले माइस्थेनिया ग्रेविस की बात करते हैं। ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है और इसमें जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन मैंने अभी भी बताया था, जहां पर आपके नर्व्स और मस्कुलर जो मसल्स होती हैं उनके बीच में जो जंक्शन होता है वो अफेक्ट हो जाता है यहाँ पर इस डिजीज में। तो यहाँ पर जो आपका न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है वो अफेक्ट हो जाता है, उसकी वजह से फैटीक हो जाती है, वीकनेस हो जाती है, यहाँ तक कि स्केलेटल मसल्स जो होती है वो पैरालिसिस भी हो जाती है। नेक्स्ट है मस्कुलर डिस्ट्रोफी। डिस्ट्रोफी यहाँ पे क्या होगा, डीजनरेट हो जाएगी। क्या, जो आपकी स्केलेटल मसल्स है वो ज़्यादा डीजनरेट हो जाएगी। क्यों होता है ये? ज़्यादातर ये होता है जेनेटिक डिसऑर्डर की वजह से। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। neet 2020 और 2019 में क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टीटनी। यहाँ पे क्या होता है, रैपिड स्पेम, मतलब वाइल्ड कॉन्ट्रैक्शन, बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन ही कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, थोड़ा सा रिलैक्स होता है, फिर कॉन्ट्रैक्शन कॉन्ट्रैक्शन। क्यों होता है? क्योंकि muscles due to the low level of calcium ion. Calcium ion की अगर कमी हो जाए किसके अंदर, बॉडी फ्लूइड के अंदर, तो उसकी वजह से वाइल्ड कॉन्ट्रैक्शन होने लगता है, इसको बोलते हैं टीटनी।
अगर जॉइंट में इन्फ्लेमेशन हो जाए अर्थराइटिस बोलते हैं। नेक्स्ट है ओस्टियोपोरोसिस, 2016 का क्वेश्चन है। ओस्टियोपोरोसिस एज रिलेटेड डिसऑर्डर है। यहाँ पे जो बोन मास होता है वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से फ्रैक्चर वगैरह होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये मेनली होता है अगर लेवल ऑफ ईस्ट्रोजन जो होता है वो अगर कम हो जाए तो यहाँ पर ओस्टियोपोरोसिस हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गाउट की। neet 2020 में भी क्वेश्चन आ चुका है 2016 में और 2013 में। तो यहाँ पे गाउट क्या होता है, यहाँ पे जॉइंट का इन्फ्लामेशन हो जाए, उनके अंदर यूरिक एसिड वगैरह क्रिस्टल का जमा हो जाए तो वहाँ पर जो हो सकता है वो गाउट हो सकता है। तो ये सब कुछ था इस चैप्टर के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।